हेलो स्टूडेंट, तो आज अपन डिस्कस करेंगे JEE ADV 2024 का पेपर सेकंड के स्टार्टिंग के 10 क्वेश्चन। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन। हाँ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें टोटल 4 सेक्शन है। सेक्शन 1 में 4 क्वेश्चन हैं जिसमें चारों के चारों क्वेश्चन आपके सिंगल चॉइस के, उसके बाद मल्टीपल, फिर इंटीजर और फिर बाद में 2 क्वेश्चन पैसेज के हैं, ठीक है ना। तो अपन स्टार्टिंग के 10 क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, consider only principal values of inverse trigonometric function. मतलब अपन को आईटीएफ की ओनली प्रिंसिपल वैल्यूज को अज्यूम करना है, जैसे साइन इनवर्स एक्स की range minus pi by two से pi by two up to so on, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या क्या ध्यान दे, टेन ब्रैकेट में sine inverse three by five minus two cos inverse two upon root five की वैल्यू बतानी। तो सिंपल सा वे है, आप क्या करो, इसको तो लेट करो अल्फा और इसको लेट करो बीटा। तो ओवरऑल अपना क्वेश्चन क्या रहेगा, tan of alpha minus two beta, और tan alpha minus two beta का फॉर्मूला अप्लाई करोगे आप, tan alpha minus tan two beta upon one plus tan alpha tan two beta. और आपको करना क्या है, टेन अल्फा और टेन टू बीटा की वैल्यू को पुट करना है। तो एक काम करें, sine inverse three upon five alpha है तो साइन अल्फा आपका थ्री बाई फाइव आ गया। तो साइन अल्फा अगर थ्री बाई फाइव है तो टेन अल्फा आपका कितना जाएगा, three by four. Similarly cos beta आपका टू अपॉन रूट फाइव है, ध्यान दे सभी, if cos beta equal to two by root five, तो अपन ट्राइंगल से फटाफट क्या कर सकते हैं, ये टू हो गया, ये root five, this is one, ये बीटा, तो टेन बीटा आपका आ गया one by two. After that अगर टेन बीटा हाफ है बट आपको फाइंड आउट क्या करना, टेन टू बीटा, तो टेन टू बीटा का फॉर्मूला अप्लाई करो, two tan beta upon one minus tan square beta. तो आप उसमें टेन बीटा की वैल्यू को जैसे रिप्लेस करोगे तो then we will get tan two beta. और आफ्टर दैट टेन अल्फा और टेन टू बीटा की वैल्यू को आप पुट करना, तो उसके बाद जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो आंसर मिल जाएगा, ठीक है। और देखो ये इसका सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, तो आप देख सकते हो, इसको अल्फा लेट करना है, इसको बीटा लेट करो, ठीक है। तो उसके बाद इजी गोइंग में क्वेश्चन हो जाएगा। हाँ, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन में क्या करना है, एक रीजन है x comma y, x positive y positive, एक गिवन है y square less than twelve minus two x, एक कर्व और है इसमें मिसप्रिंट हो गया थोड़ा सा, y square less than equal to four x, ठीक है ना। और एक लाइन गिवन है three y plus eight root x less than equal to five root eight. तो इन तीनों से बाउंडेड बाय एरिया पूछा गया है। तो देखो क्या करना है आपको, फर्स्ट ऑफ ऑल आप इन तीनों के डायग्राम को एक्स में प्लेन पे ड्रॉ करोगे, तो ये तो आ गया y square equal to four x का इंटीरियर पोर्शन लेना है।
ये जो कर्व है क्या है, ये लेफ्ट डॉट पैराबोला जिसका वर्टेक्स है सिक्स कॉमा जीरो इधर, ठीक है। तो ये डायग्राम रफली अपन ऐसे ड्रॉ कर देते हैं। आफ्टर दैट क्या करना है आपको, इन दोनों पैराबोलाज का आप इंटरसेक्शन पॉइंट करोगे फाइंड आउट। जैसे आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो then we will get two comma root eight, ये जाएगा two comma minus root eight, ये पॉइंट आपका सिक्स है, ये टू है। उसके बाद मेन पार्ट क्या था इस क्वेश्चन में ध्यान देना, ये जो टू को, हाँ अब अपन को इस लाइन को ड्रॉ करना है, तो इन दोनों पैराबोला का तो इंटीरियर पोर्शन आ गया। इस लाइन की इनिक्विटी में क्या करोगे, देखो आपने अगर y को जीरो माना तो x आ गया फाइव जीरो। उसके बाद अगर अपन x को जीरो मानते तो y की वैल्यू इधर लाई करेगी, बट ये जो पॉइंट आपका है टू कॉमा रूट एट, इस लाइन को क्या कर रहा है बेटा, सेटिस्फाई। तो इसका बेनिफिट ये होगा, जब आप इस लाइन को ड्रॉ करोगे तो वो लाइन इसी पॉइंट से एज इट इज पास करोगे, ठीक है ना। तो अब अपन को करना क्या है, जो बाउंडेड बाय एरिया बताना है वो बाउंडेड बाय एरिया ये वाला जाएगा, ठीक है ना, this part and this part. तो क्या करना है ध्यान दें, ये तो एक ट्रायंगल के एरिया है, हाफ बेस इनटू हाइट, इसका बेस फोर और हाइट किसकी रूट एट, और इसमें क्या करोगे जीरो से टू वाई डी एक्स, मतलब root four x d x. जैसे ही आप इन दोनों के एरिया को कैलकुलेट करोगे तो उससे अपन को एरिया मिलेगा, और इस एरिया को क्वेश्चन ने बोला अल्फा रूट टू, तो then we will get value of alpha, ठीक है ना। उसके बाद इसका सॉल्यूशन भी देख सकते हो आप चाहो तो, ये किया गया है, पहले y square equal to four x और ये कर्व ड्रॉ किया, लाइन को ड्रॉ करोगे, लाइन इनकी इंटरसेक्शन पॉइंट से आपको पास करानी है, तो इसका जो रिक्वायर्ड एरिया वो दिस है, तो अपन को लिखना है जीरो से two, two root x plus half base into height, इसका बेस कितना हो जाएगा फाइव माइनस टू इज थ्री और हाइट इज रूट एट, ठीक है। तो इससे अल्फा आपका आ गया सेवनटीन बाय थ्री। उसके बाद देखो थर्ड क्वेश्चन क्या, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन था, के कोई भी रियल नंबर है और आपको अल्टीमेटली इस लिमिट की वैल्यू को सॉल्व करना है। तो देखो ध्यान दें, जैसे आप इसमें x को जीरो पुट करोगे, एक मिनट, जैसे इसमें x को जीरो पुट करेंगे तो देखो sine zero zero sine zero zero cos zero one x zero, this is one की पावर इन्फिनिटी फॉर्म। तो अगर ये वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है तो अपन क्या करेंगे, शॉर्टकट मेथड क्या है, ए की पावर में लिमिट लिखोगे आप, उसके बाद क्या करते हैं पावर को मल्टीप्लाई में लेके आना है और बेस में से आपको वन सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो ये आ गया sine of sine of k x plus cos x plus x minus k one, ठीक है। अब देखो फटाफट सोल्व करने का तरीका है, इस x को अपने एक काम करते हैं अंदर की तरफ शिफ्ट कर देते हैं ऐसे, ठीक है ना। बाकी काफी ऑप्शन हो सकते हैं करने के आपके पास। अब इसमें तो क्या करोगे आप, स्टैंडर्ड लिमिट अप्लाई करोगे, limit x tending to zero sine x upon x is one. तो ध्यान दो ये साइन के एक्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करो आप, साइन के एक्स से मल्टीप्लाई इधर भी साइन के एक्स से मल्टीप्लाई, और बैलेंसिंग के लिए इधर के एक्स लगाना है तो इधर भी क्या लगा दो मल्टीप्लाई में के एक्स, ये एक्स कैंसिल हो गया। और उसके बाद ध्यान दें एक्स टेंडिंग टू जीरो पे ये भी वन बन गया और ये भी आपका वन बन गया, तो क्या रह गया ट्वाइस ऑफ के प्लस, ध्यान दें अब इसको आप दो ऑप्शन अपने पास करने के, या तो वन के साथ कोस एलिमिनेट कर दो या फिर एक काम करो this is zero by zero form, तो इसमें आप सेपरेट क्या लगा दो डीएल रूल, जैसे आप डीएल रूल लगाओगे एल ऑपिटल रूल तो दिस इज वैल्यू वन मिलेगी आपको, ठीक है ना, प्लस वन तो ई की पावर दिस पार्ट और इक्वल टू में क्या आ गया ई की पावर सिक्स, तो कंपेयर करने पे थ्री आ गया और के इक्वल टू टू, तो देन के की वैल्यू क्या फिल करनी है अपन को टू, तो इसका सेकंड ऑप्शन क्या होगा करेक्ट, ठीक है। उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन के, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मॉडरेट क्वेश्चन था, ठीक ठाक सा क्वेश्चन, ध्यान दें। क्वेश्चन में एक फंक्शन है R to R, f x equal to, अगर एक्स जीरो है तो जीरो लेट करना है, otherwise x square sine pi x square. तो क्वेश्चन ने आपसे बोला गया कि बताओ, हर ऑप्शन में एक ही चीज है कि f x equal to zero के इन गिवन इंटरवल में नंबर ऑफ सॉल्यूशन की क्या पोजीशन है। तो देखो इसको करने का वे क्या, ध्यान दें सभी, देखो सब में एक ही काम करना है, f x equal to zero को देखना है कि वो कितनी बार इंटरवल में नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो आप एफ एक्स को जैसे ही जीरो करोगे तो एक तो एक्स जीरो आ गया, वो तो ऑलरेडी है, और sine pi x square zero, sine pi upon x square zero, sine की वैल्यू जीरो कब आती है एन पाई पे, तो सॉल्व करने पे से एक्स आ जाएगा वन बाय रूट एन, ठीक है ना। अब लगाने को प्लस माइनस लगाना, बट हर ऑप्शन में अपन को जो इंटरवल है वो पॉजिटिव है, तो मैंने ऑलरेडी रूट एन मान लिया, और अपन को पता है एन बिलोंगिंग टू इंटीजर, और वो भी पॉजिटिव इंटीजर आपको लेना है क्योंकि रूट के अंदर आ रहा है। तो देखो इसमें लॉजिकली करना के ध्यान देना सभी, एक बार समझे, ये जीरो आ गया, अपन को अल्टीमेटली इसके रफली डायग्राम पे बात करती है कि जीरो कब आएगा, ये जीरो कब आएगा जब वन बाई रूट एन लोगे। तो एक बात ध्यान दो, अगर हमने एन को वन लिया तो ये वन आ गया, एन को टू लोगे तो ये वन बाई रूट टू मिलेगा, फिर वन बाई रूट थ्री, ऐसी वैल्यू डिक्रीज करती जाएगी, ध्यान देना। तो ये इन सभी पॉइंट पे जीरो आएगा, तो अपन रफली डायग्राम को इस तरीके से मूव कर सकते हैं। आफ्टर दैट अगर हाँ, और इसकी जो वैल्यू है मैक्सिमम वन ही हो सकती है क्योंकि एन आपका इंटीजर है स्टार्टिंग फ्रॉम वन, और वन पे क्या होगा ध्यान देना, मतलब अल्टीमेटली इस पे जीरो आएगा, उसके बाद ये वैल्यू हमेशा इंक्रीज होगी, ठीक है ना। मतलब x को आप वन लोगे तो साइन पाई जीरो, और x की वैल्यू वन से ग्रेटर लोगे तो ये कुछ फिक्स्ड क्वांटिटी होगी, वो भी कैसी होगी पॉजिटिव क्वांटिटी, ठीक है, पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकती है मे बी। तो ये डायग्राम आपका इस तरीके से मूव करेगा, ठीक है ना, वो भी एक दो बार वैल्यू इंक्रीज डिक्रीज करेगी। अब आगे की थीम क्या थोड़ा समझने की ट्राई करें, ध्यान दो।
F x equal to zero has infinite many solution in the interval one by ten की पावर टेन से इन्फिनिटी। तो देखो इसको करने का भी है, एक बार ध्यान दो, अपन को ये पता है कि ये इंटरवल है, इन पे ये फंक्शन आपका क्या होगा, जीरो। तो अपन ये देखते हैं कि इसमें n की वैल्यू कौन कौन सी लेकी दिस इंटरवल, ये इंटरवल अपन गेट कर सकते हैं। तो ध्यान दो, अगर n आपका 10 की पावर 20 होगा तो देखो ये पार्ट आ गया, और ये इन्फिनिटी कब आएगा, जब n आपका क्या होगा, जीरो। तो एक बात ध्यान दो, मतलब n की वैल्यू जब आप जीरो से लेके 10 की पावर 20 के बिटवीन में लोगे तो आप ध्यान दे सभी, जीरो लेना नहीं है, जीरो से ग्रेटर मानना है मान लो आप। तो n को जब आप 1 से लेट करोगे तो 1 से लेके 10 की पावर 20 ये क्या है, एक फिक्स्ड पॉइंट्स हैं। तो अल्टीमेटली ये इतनी बार ध्यान दे, n को 1 से लेके 10 की पावर 20 तक ये जो फंक्शन है आपका क्या बनेगा, जीरो बनेगा। तो बताओ ये 1 से लेके 10 की पावर 20 एक फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स है कि इनफाइनाइट, तो ये फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट है, तो फंक्शन इस इंटरवल में आपको क्या देगा, फाइनाइट पॉइंटों पे क्या होगा, जीरो। बट इसने लिखा हुआ है इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन, तो ये इसका फर्स्ट क्वेश्चन ने पूछा गया, टू स्टेटमेंट बताना आपको, ध्यान दें। सिमिलरली अगले में क्या करना है, तो इसको एक बार रिमूव कर देते हैं, रिमूव कैसे रहने दो। अगले में क्या बोला गया है, no solution in one upon pi से इन्फिनिटी। अब एक बात ध्यान दो, इन्फिनिटी तो कब आएगा, सॉरी इन्फिनिटी का मतलब जीरो पे इन्फिनिटी देगा ये, और ये वैल्यू पाई कब आ सकती है, पाई का मतलब है थ्री पॉइंट वन फोर, मतलब अप्रोक्सीमेट नाइन लोगे तो थ्री आ गए, मतलब नाइन के आसपास लेफ्ट कर सकते हैं, नाइन पॉइंट फाइव जो भी है। तो अल्टीमेटली इसका मतलब क्या है कि n जब जीरो से लेके नाइन पॉइंट फाइव के बिटवीन आएगा तो भाई इसके मिनिमम जो सॉल्यूशन है वो कितने आएंगे, नाइन या एट सॉल्यूशन होंगे। तो इसका मतलब नो सॉल्यूशन भी इसका फॉल्स हो जाएगा, ठीक है, सॉल्यूशन होंगे इसके, ध्यान दें। उसके बाद the set of solution f in interval zero से वन बाई टेन की पावर टेन, इसमें क्या खास बात ध्यान दो, टेन की पावर टेन कब मिलेगा, जब एन को आप क्या लोगे, टेन की पावर ट्वेंटी, और ये जीरो की तरफ कब अप्रोच करेगा, जब n tending to infinity. Ultimately जब एन की वैल्यू आपकी टेन की पावर टेन से इन्फिनिटी की तरफ जाएगी तो आपको उन सभी पॉइंटों पे फंक्शन जीरो होगा। बट जी इन टेन की पावर ट्वेंटी से इन्फिनिटी के बिटवीन टोटल कितने इंटीजर हैं, वो infinite infinite number of integer है, तो इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन क्या आएंगे, infinite number of solution. But इसने लिखा हुआ गया है the set of solution f x in the this part is finite, नहीं फाइनाइट नहीं आएगा, इन्फिनिटी सॉल्यूशन, तो ये भी ऑप्शन आपका फॉल्स है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ये आएगा। और ध्यान दो पाई स्क्वायर से पाई, हाँ देखो ये पाई लाने के लिए एन को अप्रोक्सीमेट नाइन के आसपास लोगे आप, और पाई स्क्वायर लाने के लिए पाई स्क्वायर का मतलब नाइन पॉइंट समथिंग है, टेन के आसपास मान लो, तो अल्टीमेटली एन आपका एट्टी वन एटी टू के बिटवीन आएगा। और जब ऐसा होगा तो ये सॉल्यूशन तो क्या होंगे, नाइन से लेके एटी वन के बिटवीन भी आपके सेवेंटी टू या सेवेंटी थ्री सॉल्यूशन होंगे, तो मोर देन क्या होंगे ट्वेंटी फाइव। तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट। तो ये क्वेश्चन मेरे अकॉर्डिंग ठीक ठाक सा क्वेश्चन था बेटा।
हाँ, उसके बाद इस सेक्शन टू में थ्री क्वेश्चन से मल्टीपल चॉइस के, ठीक है, तो चलो देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है लिमिट एक्स, हाँ क्वेश्चन सुनो, let S be the set of all alpha comma beta belonging to R to R, मतलब एस अल्फा बीटा के जितने भी सेट है उनको लेट किया गया है। इस लिमिट को limit x tending to infinity this upon this equal to zero लेके आनी है अपन को। तो then which of the following is correct, minus one comma three belonging to X, मतलब अल्टीमेटली देखना है कि अल्फा कॉमा बीटा के कौन कौन से पेयर आपके इस सेट एस के अंदर लाई करते हैं। तो देखो इस लिमिट को सोल्व करने के लिए क्या करना है, ध्यान दो, एक्स टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो होगा तो साइन जीरो, तो अपन एक काम करते हैं इसको वन बाई एक्स स्क्वायर से क्या करते हैं, first of all multiply and divide, तो इसको एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, तो बेटा ये तो क्या हो गया आपका वन, तो इसको रिमूव करो, तो रिमेनिंग पार्ट आ गया limit of x tending to infinity sine of x square L N x की पावर अल्फा अपॉन एक्स की power alpha beta plus two, this is L N one plus x. अब इसको थोड़ा समझने की ट्राई करें, ये अपन को ऑलरेडी पता है कि x tending to infinity पे इस लिमिट को जीरो लेना है तो अल्टीमेटली डिनोमिनेटर में इन्फिनिटी की तरफ लिमिट टेंड करनी चाहिए, तो something upon infinity is become zero. तो देखो इसमें वे क्या ध्यान दें, इन्फिनिटी लेने पे देखो ये तो साइन इन्फिनिटी क्या होगा minus one to one any real number, ये इन्फिनिटी की तरफ टेंड करेगा, ये भी इन्फिनिटी की तरफ टेंड करेगा और ये भी क्या करेगा इन्फिनिटी की तरफ टेंड। तो इसमें देखो बेटर ऑप्शन है, ध्यान दो, हम इसमें एक काम करते हैं एक्स को कॉमन लेते हैं। अब जैसे ही इसमें से एक्स को कॉमन लोगे तो क्या बन जाएगा L N of x bracket में one plus one by x, उसके बाद ये बन जाएगा log a plus log b, तो ये आ गया log x plus log of one plus one by x की होल पावर बीटा। फिर हम इसमें काम करते log x कॉमन लेंगे, जैसे ही आप इसमें से log x कॉमन लोगे तो log x की पावर बीटा बाहर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा log x, लिख देते हैं उसके limit of x tending to infinity upon, ये तो आ गया sin x स्क्वायर और ये आ गया ln x की पावर, अपन ने log x को बाहर लिया तो क्या आ गया log x की पावर बीटा, इसको न्यूमरेटर में शिफ्ट करने पे जाएगा log of x की पावर अल्फा माइनस बीटा और ये आ गया x की power alpha beta plus two. इसको ध्यान दें, जब आप कॉमन लोगे तो ये रिमेनिंग पार्ट क्या आएगा one plus L N one plus one by x upon log of x की होल पावर बीटा। जब हम इसमें x टेंडिंग टू क्या लेंगे इन्फिनिटी, तो log इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी होगा, वन बाई इन्फिनिटी जीरो तो log वन जीरो, तो zero upon infinity tending to zero, तो ऑलरेडी ये अल्टीमेटली ब्रैकेट आपका क्या आ गया वन, तो उसको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्वेश्चन इतना सा रह गया, अब इसको क्या लाना जीरो। अब थोड़ा सा समझने वाला पार्ट है, ध्यान देना सभी। अगर ये जो अल्फा माइनस बीटा है तो सिंपल सी फंडा है, x को इन्फिनिटी लेने पे ये तो माइनस वन टू वन any number है, बट ये इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म है, तो उसको सोल्व कैसे करें? तो अपन एल हॉपिटल रूल तो अप्लाई कर नहीं सकते इसमें, क्योंकि पावर करते रहो उसको डेरिवेटिव, ये तो सक्सेसिव डिफरेंशिएशन है। तो उसमें क्या सोचना है ध्यान दें, अगर अल्फा माइनस बीटा नेगेटिव हो, ध्यान देना सभी, अल्फा माइनस बीटा क्या हो, नेगेटिव, तो ये क्या बनेगा, इन्फिनिटी की पावर नेगेटिव, मतलब ultimately alpha minus beta negative, तो इसको अपन डिनोमिनेटर में शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको डिनोमिनेटर में शिफ्ट करोगे तो ये भी इनफाइनाइट, ये भी इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी इंटू इन्फिनिटी इनफाइनाइट, और something upon infinity tending to zero. But ये कैसी क्वांटिटी होनी चाहिए बोलो, पॉजिटिव। तो एक केस तो ये आ गया कि अल्फा माइनस बीटा नेगेटिव है तो alpha plus beta, alpha beta greater than equal to minus two आना चाहिए, एक केस समझो एक बार। सेकंड केस क्या हो सकता है, बाई चांस अगर ये पॉजिटिव क्वांटिटी है, ध्यान देना सभी, अल्फा माइनस बीटा का डिफरेंस अगर पॉजिटिव है तो ध्यान दें लॉग एक्स अपॉन एक्स, थोड़ा एक बार रफली समझते हैं, अगर x आपका इन्फिनिटी की तरफ टेंड करता है और न्यूमेरेटर में क्या लॉग एक्स की पावर, कुछ भी पावर हो सकती है m अपॉन इधर हो x की पावर n, तो बेटा ये हमेशा जीरो की तरफ टेंड करना, ध्यान देना सर, ठीक है ना। ये हमेशा कहां टेंड करेगा बोलो, जीरो की तरफ। आप करके देख सकते हो, क्योंकि जब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये तो पावर रिड्यूस होती जाएगी, बट इधर पावर पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ, क्योंकि log x का डिफरेंशिएट क्या आएगा वन बाई एक्स, तो then it is become zero, और zero into something is infinity. तो अल्टीमेटली अल्फा माइनस बीटा को नेगेटिव लो या पॉजिटिव लो, उससे कोई इफेक्ट नहीं होगा, बट आपको केवल alpha plus beta, sorry alpha beta plus two क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। हाँ, किसी बच्चे के माइंड में आ रहा होगा कि सर इसको ऊपर ले उसको नीचे, तो ये तो रिवर्स हो जाएगा। अगर x की पावर न्यूमेरेटर में हो, log x की पावर डिनोमिनेटर में, तो फिर ये आपका कहाँ टेंड करेगा बोलो, इन्फिनिटी की तरफ, ठीक है ना। तो इसलिए इसमें ओनली सिंगल कंडीशन यूज करनी है, अल्फा माइनस बीटा का डिफरेंस नेगेटिव पॉजिटिव से नो इफेक्ट, दोनों केसेज में वो जीरो की तरफ टेंड करेगा, तो ओनली लेना है alpha beta greater than minus two. तो आप ऑप्शन से वेरीफाई कराओगे तो ध्यान दें इन दोनों का मल्टीप्लाई आ रहा minus one greater than minus two, तो ट्रू स्टेटमेंट है, और ये भी क्या टू, बट फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन में minus two greater than minus two wrong आ गया, और ये minus three greater than minus two ये भी रॉन्ग है। तो इसका ओनली आपको सेकंड और थर्ड ऑप्शन को बेटा फिल करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, थ्री डी का बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन था। Straight line drawn from the point P one three two, एक लाइन है जिसको पॉइंट वन थ्री टू से पास करना है, passing through the line this point and parallel to the line, तो वो लाइन इक्वेशन क्या हो सकती है, x minus one upon one equal to y minus three upon two equal to z minus two upon one. ध्यान दो सभी, एक लाइन है जिसको पॉइंट पी से पास कराना है और वो उसके क्या पैरेलल, तो इसके जो एबीसी है उस लाइन की क्या होंगे, एबीसी इक्वल। तो दिस लाइन की क्वेश्चन आपको मिल चुकी है।
इंटरसेक्ट दी प्लेन। देखो इसने क्वेश्चन माहौल बनाया गया है, अपन जनरली प्लेन को पी वन लिखते हैं, इसने एल वन लिख दिया तो थोड़ा कंफ्यूजन आओ उसे, ठीक है ना। एक प्लेन एल वन है तो जो ये लाइन है आपकी, वो लाइन इस प्लेन को कट करती है, उस पॉइंट को नेम दिया गया क्यू। तो आप कुछ ना करें, इसको फटाफट आर लेट करो और आर लेट करने के बाद एक्स वाई जेड को जैसे आप इसमें पुट करोगे तो then we will get point Q, ठीक है। तो आप इजी गोइंग में इसको कर सकते हो। तो ये मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्ट, आप सोल्व करोगे तो जो पॉइंट क्यू है वो आपको मिलेगा टू फाइव थ्री। क्या मिलेगा बोलो, टू कॉमा फाइव कॉमा थ्री, ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है ध्यान दे, इतना होने के बाद अगेन क्या बोला है, a another straight line which passing through the point Q, एक अनदर लाइन है जो पॉइंट क्यू से पास होती है and perpendicular to the plane L one. मतलब ध्यान दें, जैसे लेट ये आपका प्लेन एल वन है और ये लाइन इसके अगर परपेंडिकुलर है तो बेसिकली होगा क्या, इस प्लेन के नॉर्मल के जो डीआरएस हैं वो इस लाइन के नॉर्मल के क्या बन जाएंगे डीआरएस। तो अल्टीमेटली जो आपकी अनदर लाइन है सेकंड लाइन, वो पॉइंट टू फाइव थ्री से पास होती है और उसकी जो डायरेक्शन रेशियो है वो क्या होंगे वन माइनस वन थ्री। तो नेक्स्ट जो लाइन है वो क्या होगी, x minus two upon one equal to y minus five upon minus one equal to z minus three upon, ठीक है ना। अब आगे क्या बोला गया, ये जो नेक्स्ट लाइन है another straight line which passing through the point Q and perpendicular to the plane L one intersect the plane L two. ये जो लाइन है वो एक सेकंड प्लेन को कट करती है, उस पॉइंट को नाम दे दिया। तो वही आपको थीम यूज करनी है। इसको अगेन आप आर लेट करें, पॉइंट को प्लेन में पुट करो तो then we will get point R, ठीक है ना। तो उसके कोऑर्डिनेट आप लिख देते हैं डायरेक्ट, बाकी आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो इसमें पॉइंट आर गिवन है वन कॉमा सिक्स कॉमा जीरो। अब अपने पास अल्टीमेटली पी गिवन था, क्यू और आर आपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कर लिया बोलो फाइंड आउट। अब आगे क्या करना है ध्यान दो, तो ये पिक्चर यहां तक खत्म हो चुकी है। Then which of the following option is true, तो फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया डिस्टेंस बिटवीन पी क्यू, तो आप ये देख लेना कि पी क्यू डिस्टेंस क्या आ रही है, ठीक है। तो रूट सिक्स आएगी शायद, आप देखना। कोऑर्डिनेट ऑफ आर नहीं गलत है। Centred of the triangle P Q R, हाँ पी क्यू आर का सेंटर्ड क्या है ध्यान दो, वन टू थ्री और one four by three, six five eleven और three fourteen by three, zero three five by three, ठीक है। तो एक पॉइंट ये आ गया, ठीक है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। फोर्थ में बोला गया है the perimeter of the triangle. Perimeter का मतलब क्या है, तीनों साइड का सम। तो इन तीनों साइड के सम की बात करोगे तो इसमें ये रॉन्ग गलत आएगा, इसमें root six plus root eleven plus root thirteen आएगा शायद, ठीक है। वो आप अपने अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो इसका ओनली फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन क्या, सॉरी हाँ फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन बेटा क्या होगा करेक्ट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन था, इसको बच्चे इजी गोइंग में कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद ध्यान दें, ये क्वेश्चन भी बेटा काफी सिंपल था, ध्यान देना, एकदम सिंपल क्वेश्चन था, सारे बच्चे इसको आराम से कर सकते हैं। क्या क्वेश्चन ध्यान दो, let A one B one C one be three points in the A one B one C one three point है जो एक्स वाई प्लेन में लाई करते हैं। Suppose that the line A one C one and B one C one are tangent to the parabola या curve y square equal to eight x at A one B one. इसका मतलब क्या ध्यान दो, ये एक पैराबोला गिवन है y square equal to eight x, इसके पॉइंट ए वन और बी वन पे जो टेंजेंट है वो सी वन पे मीट करते हैं। ध्यान देना, दो टेंजेंट है A one C one B one C one, तो इसका मतलब वो सी वन पॉइंट पे क्या करती है, दोनों इंटरसेक्ट करती है, और C one lies on the x axis. तो अल्टीमेटली ये डायग्राम जो होगा वो क्या होगा, एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होगा, ध्यान देना, एग्जैक्ट एज इट इज। तो इसका बेनिफिट ये है कि इन दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट क्या आएगा, सेम। ये पॉइंट आपका ए वन है, ये आपका सॉरी बी वन है, सी वन आपको गिवन है माइनस फोर कॉमा जीरो। तो देखो पहले तो क्वेश्चन को समझते हैं कि पूछा क्या है। Then which of the following statement is true, length of line segment O A one, ये अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। अल्टीमेटली आपको पॉइंट ए वन लाना है, क्योंकि ए वन आ गया तो ये इसकी इमेज हो जाएगी इन दी एक्स एक्स एक्स, ठीक है ना। A one B one, A one B one की डिस्टेंस मिल जाएगी आपको अगर ए वन बी वन आ गया तो। फिर ortho centre of the triangle A one B one C one, ये सिंपल सा पार्ट है। देखो ध्यान दें, ये एंगल अगर 90 है, ऑर्थो सेंटर का मतलब क्या है, आप एनी टू वर्टेक्स से अपोजिट साइड पे क्या ड्रॉ करोगे, परपेंडिकुलर। तो एक बार समझ लें इसको, फिर आगे सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। तो एक काम करो ना, पॉइंट सी से जब आप क्या ड्रॉ करोगे परपेंडिकुलर, वो तो सेम यही होगा, और इससे ड्रॉ किया तो लेट मान लेते हैं कि ये इसका परपेंडिकुलर है, तो इसका जो सेंटर है वो लाइज ऑन दी एक्स एक्सिस। तो अपन सेंटर को क्या मानेंगे, alpha comma sorry ortho centre को लेट करेंगे अल्फा कॉमा जीरो। और बाद में क्या करना है, ये पॉइंट पता है बी वन अपन फाइंड आउट करेंगे, तो इस लाइन का स्लोप मतलब slope of O B one into slope of A one C one equal to minus, दोनों स्लोप्स के मल्टीप्लाई को क्या कर देना माइनस वन। तो देन अल्फा की वैल्यू बेटा अगेन आपको क्या मिलेगी, जीरो। तो इसका जो ऑर्थो सेंटर है वो ओरिजिन ही आने वाला है, तो ये तो आप खुद करके देख लेना। अल्टीमेटली मेरे को ए वन बी वन बताना है, ठीक है ना। तो उसके लिए काम करो ना, आप पैरामेट्रिक फॉर्म में फटाफट से पैराबोला पे पॉइंट लेट करोगे। पैराबोला के मैंने आपको y square equal to eight x, तो पॉइंट क्या लेट करेंगे, टू टी स्क्वायर। तो टू टी स्क्वायर लेने पे क्या जाएगा ये फोर ऑफ टी, ठीक है ना। और बाद में पॉइंट ए वन पे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होगी, टी इक्वल टू जीरो, मतलब एक्स स्क्वायर को एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को वाई वाई वन से, एक्स को x plus x one y two से रिप्लेस कर दो, और पॉइंट ए पे टेंजेंट की इक्वेशन लिखोगे, उसको माइनस फोर कॉमा जीरो से पास करा देना, तो आपको टी की वैल्यू मिलेगी, ठीक है ना। और टी की वैल्यू जो आएगी उसको पुट करो तो आपको A one B one C one आ गया। ए वन बी वन आने के बाद आप आराम से इन फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन को वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है ना।
तो जब आप इसको सोल्व करोगे तो इसका ओनली फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन क्या आएगा करेक्ट। इसने सोल्व किया टी वन आपका रूट टू या माइनस रूट टू आएगा, ठीक है। तो दोनों सेम ही है, रूट टू लो तो point A one B one आ गया, रिवर्स लोगे तो रिवर्स हो जाएगा, ठीक है ना। चलो तो ये एक मॉडरेट क्वेश्चन क्या बहुत सिंपल क्वेश्चन था, इसको बच्चे आराम से कर सकते हैं। हाँ, उसके बाद बारी आती है सेक्शन, एक मिनट रुके आप, हाँ ठीक है। सेक्शन सी में आपके पास three sorry six non negative integer question, मतलब उनके जो आंसर क्या होंगे स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। चलो तो देखते क्या करते हैं, हर क्वेश्चन इसमें फोर मार्क्स का है, जीरो मार्किंग है नेगेटिव, ठीक है ना। तो तुक्का भी लगा सकते हो। हाँ भाई ध्यान दे सभी, सिंपल सा क्वेश्चन था ये तो। एक फंक्शन है आर टू आर डिफाइन है जो इस कंडीशन को फॉलो करता है for all x y, G R zero से इन्फिनिटी है जो अगेन इस कंडीशन को फॉलो करता है। ये दो आपको वैल्यूज गिवन है तो देन आपको दिस पार्ट की वैल्यू बतानी है। देखो क्वेश्चन को करने का भी क्या ध्यान देना, ये थोड़ा याद भी रखें। अगर f of x plus y equal to क्या गिवन है f x plus f y, तो इसके लिए अपन फंक्शन लेट करते हैं f x equal to k x, ठीक है। और f of minus three by five आपको ट्वेल्व गिवन है, तो जैसे ही आप इस वैल्यू को रिप्लेस करोगे तो आपको k की वैल्यू मिलेगी भाई माइनस के ट्वेंटी, ठीक है ना। तो एफ एक्स इक्वल टू तो क्या जाएगा आपके पास माइनस के ट्वेंटी एक्स, सिंपल वे में करना है। उसके बाद जी एक्स में क्या करना है ध्यान देना, जी एक्स प्लस वाई क्या दो फंक्शन का मल्टीप्लाई, ध्यान देना। देखो एडिशन में तो अगर f of x plus y f x plus f y की इक्वल है तो वो एक लीनियर लाइन को ही क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। ये रिमेंबर दिस, और बाकी फाइंड आउट भी कर सकते हो। सिमिलरली जी एक्स इसमें लेट करना है आपको बेटा ए की पावर एक्स। अब आगे कांस्टेंट इसलिए लगाना, ध्यान देना, जैसे ही आप इसमें एक्स वाई दोनों को जीरो पुट करोगे तो आपको मिलेगी g of zero equal to g square zero. तो बेटा इसमें जी ऑफ जीरो की दो वैल्यू मिलेंगी जीरो एंड वन। बहुत अच्छा क्वेश्चन ध्यान देना, बच्चे गड़बड़ी कर देते हैं। बच्चे क्या करते हैं जी ऑफ जीरो की वैल्यू को जीरो मान लेंगे इसमें, तो फटाफट इसका आंसर जीरो फिल कर देंगे, क्योंकि आगे जी ऑफ जीरो लगा रखा है अगले क्वेश्चन में। इसमें खास बात ये थी जी ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो बना रही है आपकी mathematically what mathematically what question एक लाइन लिखी है सुंदर सी, इसका आउटपुट जीरो से इन्फिनिटी, जीरो पे ओपन ब्रैकेट है, सो इसलिए आपको जी ऑफ जीरो की वैल्यू को बच्चों क्या मानना है, वन मानना है, ठीक है। तो हट जाएगा दस से वन हो गया, ठीक है। इसलिए जी ऑफ जीरो वन है तो इधर जो कांस्टेंट है वो ऑटोमेटिक वन आ जाएगा आपका, ठीक है ना। के लिख दो आप तो के वन मिलेगा। इतना आने के बाद जी ऑफ माइनस के वन बाई थ्री आपको टू गिवन है, इसे पुट करना तो आप we will get as one by eight. तो अल्टीमेटली आपके पास जी एक्स इक्वल टू मिलेगा बेटा टू की पावर माइनस के थ्री एक्स, ठीक है ना। तो बाद में आप जी वन बाई फोर, तो इसकी वैल्यू तो मिलेगी आपको कितनी, माइनस फाइव, और जी माइनस टू पे क्या होगा, टू की पावर वो आप देख लेने के बाद टू की पावर सिक्स कितना होता है, सिक्सटी फोर, हाँ प्लस के सिक्सटी फोर माइनस के, तो सिक्सटी फोर माइनस थर्टीन, इसका फिफ्टी वन आंसर जाएगा, ठीक है ना। एक सिंपल सा क्वेश्चन था। हाँ उसके बाद देखो नाइन्थ क्वेश्चन क्या है, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन था प्रोबेबिलिटी का, बहुत सिंपल पेपर आया था इस बार। क्वेश्चन क्या ध्यान दें, एक बैग कंटेन एन बॉल्स, एक बैग में टोटल एन बॉल्स है, which of three balls are white, bag में टोटल जो एन बॉल्स है उनमें से थ्री बॉल आपकी व्हाइट है, six balls are green, six ball आपकी ग्रीन है, और रिमेनिंग बॉल कितनी होंगी, nine, N minus nine, these are blue, ठीक है ना। ये बैग में बॉल्स की कंडीशन है। Assuming that balls are identically, सारी की सारी बॉल आइडेंटिकल है, आइडेंटिकली इंडिकली अदरवाइज, ठीक है, मतलब सेम जो कलर की बॉल है उनको एक जैसी मानना है। वैसे ये हमेशा बोला जाएगा assume that balls are identically otherwise, three balls are drawn randomly one after other without replacement. आपको वन बाई वन बैग में से थ्री बॉल को ड्रॉन करना है, पहले वन वन निकालोगे, फिर सेकंड, फिर थर्ड। आगे क्या बोला गया, for I equal to one two three, W I G I V I denote the event that the ball drawn in ith drawn is a white green blue. ऐसे समझो जिसे लेट आपने आई को वन मान लिया तो डब्ल्यू वन का मतलब है फर्स्ट बॉल व्हाइट होगी, जी वन का मतलब फर्स्ट बॉल ग्रीन होगी, बी आई का मतलब बी वन का मतलब फर्स्ट बॉल ब्लू होगी। टू लगा दिए तो सेकंड बॉल आपकी करस्पॉन्डिंग व्हाइट ग्रीन ब्लू मानी जाएगी, ठीक है। फिर क्या बोला गया है, probability of P W I intersection, इसकी वैल्यू गिवन है two upon five N, then and condition probability of, इसको रिमूव कर देते हैं ये, चलो condition probability of B three upon W one intersection G two. तो पहले आप एक काम करो, इसका फॉर्मूला अप्लाई करो, प्रोबेबिलिटी ऑफ, हमने पढ़ा हुआ है probability of A upon B, तो P A intersection B upon P of B, तो ये आ गया तीनों का intersection, P B three intersection W one intersection G two upon P W one intersection G of two, ये आपको गिवन है टू बाई नाइन। अब ध्यान दो सब, इसकी वैल्यू आपको पता है, ये सॉरी वन था इसमें मिसप्रिंट है, B three, तो ये वैल्यू कितनी है टू बाई नाइन, तो इसकी जगह जब हम टू बाई नाइन लेट करेंगे, ध्यान देना सभी, तो ये टू तो कैंसिल हो गया, इसको उधर शिफ्ट करो, sorry two by five n बोलना है, तो इससे probability of P W one intersection G of two क्या जाएगा आपका नाइन अपॉन फाइव, ठीक है, थोड़ा केयरफुली ध्यान देना। अब इसका मतलब क्या है, जो ड्रॉन फर्स्ट बॉल है वो व्हाइट होनी चाहिए, सेकंड बॉल आपकी ग्रीन। तो एक बात बताओ, फर्स्ट बॉल के व्हाइट होने की probability three by n, three C one upon n C one into second के ग्रीन होने की probability six upon n minus one equal to nine upon five n. तो थ्री और थ्री नाइन कैंसिल, तो कितना आ गया टेन एन, एक एन आप कैंसिल कर दो क्योंकि एन पॉजिटिव क्वांटिटी है, तो ये आ गया ten equal to n minus one, तो इससे एन इक्वल टू क्या आ गया इलेवन, ठीक है। आप चाहो तो पहले इसको सेपरेट सॉल्व करोगे तो इससे आपको एन की टू वैल्यू जरा होंगी, एक तो एन मिलेगा इलेवन और एक एन होगा शायद फोर्टी फाइव, तो दोनों का कॉमन लोगे फिर भी आंसर क्या मिलेगा एन इक्वल टू इलेवन। तो मेरे अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करने की रिक्वायरमेंट इसलिए नहीं है क्योंकि इसका जो यूज है वो हमारे लिए ऑलरेडी कंडीशन प्रोबेबिलिटी में काम आ रहा है, तो वो ऑटोमेटिक कॉमन आंसर यहीं से मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। तो इसका जो एन लेना है वो आपको क्या लेना है, इलेवन आंसर फिल करना है, ठीक है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन था। हाँ देखो दोनों पार्ट किए हैं, इसको सेपरेट सॉल्व किया गया और इसको दोबारा यूज किया गया, ठीक है। तो दोनों में जो कॉमन आंसर वो इलेवन ही फिल करना, ठीक है ना। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखो, रिमेनिंग जो क्वेश्चन है उनको अभी कमल सर आने वाले वो डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टेन देखो बेटा, सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है। एक फंक्शन है आर टू आर में डिफाइन है, माहौल बना रखा है, एक लंबा चौड़ा फंक्शन है और पूछा गया f x equal to zero के बताओ नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो एक काम करो, हम एफ एक्स को फटाफट जीरो कर देते हैं और क्या है। तो इसमें खास बात ये ध्यान देना, ये जो ब्रैकेट है ये पूरा का पूरा कॉमन आ रहा है और ये वाला पार्ट भी क्या आ रहा है कॉमन। तो एक क्वेश्चन आ गया x की पावर 2023 प्लस, कंप्लीट क्वेश्चन में माहौल बनाया गया बच्चों को डराने के लिए, ध्यान देना। अपॉन में कॉमन आ गया x square minus x plus three, ये कॉमन आ गया, और साथ ही साथ ई की पावर ई एक्स कॉमन और ब्रैकेट में बच गया only sine x plus two equal to zero. अब देखो आगे क्या करना, ध्यान दें। फर्स्ट ऑफ ऑल देखना डिनोमिनेटर नॉन जीरो, इसका डी नेगेटिव तो this is always positive, e की पावर समथिंग, तो ये दोनों डायरेक्ट क्या चले जाएंगे जीरो में, और साइन एक्स कभी भी माइनस टू नहीं हो सकता। तो ओनली आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है कि इसके बताओ नंबर ऑफ सॉल्यूशन क्या होंगे। तो ध्यान दें सभी, x की पावर 2023 प्लस 2024x plus 2025 equal to zero. तो देखो ये एक ऑड पावर की इक्वेशन है, ध्यान दें सभी। अब जैसे ही इसका क्या करोगे डिफरेंशिएशन, तो क्या आएगा 2023 की पावर x की पावर 2022 और 2024। अल्टीमेटली इसका एफ डैश एक्स ऑलवेज क्या रहा है ग्रेटर देन जीरो, तो then is a increasing function. तो जीरो पे वैल्यू इसकी 2025 आएगी, तो ये फंक्शन केवल एक ही बार कट करेगा, तो इसका ओनली क्या आएगा वन सॉल्यूशन, ठीक है ना। तो इसका आपको ओनली वन सॉल्यूशन बेटा फिल करना, ठीक है। चलो उसके बाद जो भी रिमेनिंग क्वेश्चन है उनको अभी आपके लिए कमल से डिस्कस करेंगे। Thank you.
Hello students, myself Kamal Singh, CLC maths faculty. आज अपने आईआईटी एडवांस के पेपर टू के मैथ्स का सॉल्यूशन करेंगे, जो क्वेश्चन नंबर 11 से शुरू करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है देखें। Vector P two i plus j plus three k cap and vector Q i minus j plus k cap if for some real alpha beta gamma we have. तो आपके पास में अल्फा बीटा की कुछ पर्टिकुलर गामा की पर्टिकुलर वैल्यूज के लिए आपके पास में ये रिलेशन दे रखा है। तो इसमें पहले आप क्या करोगे, P क्रॉस Q निकाल लेते हैं। तो P क्रॉस Q, ठीक है, ये आपके पास में इस तरीके से आ जाएगा I J K, ठीक है, इधर टू वन थ्री और वन माइनस वन। तो ये अगर इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये क्या आएगा फोर आई और तो टू माइनस थ्री प्लस का j and minus two minus three minus three k cap. ये आपके पास में पी वेक्टर क्यू वेक्टर आ गया। अब इसमें यहाँ पे two p vector plus q vector, इसको दो से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दो, तो, तो fifteen i plus ten j plus six k cap. तो ये जब दो से मल्टीप्लाई करोगे इसमें क्या आ जाएगा फाइव आई, तो इधर दो plus j and six seven k alpha plus beta. तो P यहाँ पे आपके पास में तो टू आई माइनस इसको दो से मल्टीप्लाई किया तो वो चला जाएगा आपके पास में, ये दो plus three j, three j, ये माइनस का टू के एंड प्लस का के कैप। अभी इसकी वैल्यू डालेंगे तो गामा तो four i plus j minus three k इस फॉर्म में आ गया। अब यहां से आप क्या आई जे के के कोएफिशिएंट की कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो यहां से देखो 15 is equal to we have 5 alpha and my plus 4 गामा, ठीक है। ये आपके पास में आई कैप का कोएफिशिएंट आ गया। अब सिमिलरली यहां से टेन, इधर से आपके पास में अल्फा और plus three beta and plus gamma. तो सिमिलरली यहाँ पे जैसे सिक्स, तो six is equal to we have here, तो seven alpha and plus beta और माइनस थ्री गामा। क्लियर है। यहां से अब क्या है, इन दोनों इक्वेशन से आप बीटा को एलिमिनेट कर दो। बीटा को एलिमिनेट करेंगे तो आपके पास में अल्फा और गामा में इक्वेशन आ जाएगी। जब उनको सॉल्व करेंगे तो आपके पास में गामा की वैल्यू टू आएगी। क्लियर है। तो इसको क्या कह रहा हूं मैं, इसको यहां से बीटा को एलिमिनेट कर लो, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर लो, तो आपके पास में अल्फा गामा में इक्वेशन आ जाएगी। इसको सॉल्व करेंगे तो we will have the value of gamma, वो कितनी आएगी, दो के बराबर आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो आप इसमें, a normal with slope one upon root six is drawn from the point zero minus alpha to the parabola x square is equal to minus four a y, where a greater than zero. Let L the line passing through the point 0 minus alpha and parallel to the directrix of the parabola. Suppose that the line L intersect the parabola at two distinct points A and B. Let R denotes the length of the latus rectum and S be the क्या है, denote the square of the length of the line segment AB. अब उनकी लेंथ का रेशियो दे रखा आपको, then find the value of 24a। तो पहले अपना नॉर्मल का इक्वेशन निकालते हैं, ठीक है, which is drawn from this point zero minus alpha and having slope. तो इस पैराबोला पे, पैराबोला की शेप कैसी होगी आपके पास में, पैराबोला की शेप ऐसी होगी, ठीक है। ये पॉइंट आपके पास में इधर, इससे जीरो माइनस अल्फा, इससे नॉर्मल ड्रा किया गया, ठीक है। इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं अपने पी के। तो पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट निकालने के लिए पहले अपने डिफरेंशिएशन की हेल्प ले लेते हैं ना। तो यहां से क्या है, two x minus four a y d y upon d x, तो ये d y upon d x, तो क्या आ गया d y upon d x आपके पास में किस फॉर्म में आ गया, यहाँ पे minus one upon x upon two a इस फॉर्म में आया। अब नॉर्मल का स्लोप क्या होगा, नॉर्मल का slope two a upon x इस फॉर्म में आएगा, ठीक है। तो ये इक्वल टू किसके लिखोगे, one upon root six. So x is equal to क्या आ गया, टू ए रूट सिक्स। अब ये पॉइंट किस पे लाई कर रहा है आपके पास में, उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, ये टू ए रूट सिक्स आ गया, इसको पैराबोला को सेटिस्फाई करेगा, तो ये कितना हुआ आपके पास में, four a square six is equal to minus four a y. So y we have is equal to, यहां से ए कैंसिल कर दो तो माइनस कितना आ रहा है आपके पास में, यहां से माइनस सिक्स ए, ठीक है। तो पी के कोऑर्डिनेट आपके पास में, पी के कोऑर्डिनेट माइन क्या बने, तो two a root six and minus six a. अब इसमें अपने नॉर्मल का इक्वेशन, नॉर्मल का equation y plus six a, clear है, एक्स तो स्लोप आपको पता है वन अपॉन रूट सिक्स है और x minus two a root six. अब ये this passes through this point zero minus alpha, तो यहाँ पे जीरो माइनस अल्फा रखेंगे तो जीरो रखेंगे तो ये आपके पास में क्या आ जाएगा, minus alpha plus six a. तो यहाँ पे अल्फा की वैल्यू पता लग जाएगी, तो वन अपॉन रूट सिक्स ये जीरो हो जाएगा, रूट सिक्स कटेगा तो माइनस का टू ए, ठीक है। तो इधर ये आपके पास में कितना आया, तो minus alpha, this is minus eight a. तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू आपके पास में, अल्फा कितना आ गया, एट ए। तो इसके कोऑर्डिनेट आपके पास में क्या आ गए, तो zero minus eight a, zero minus eight a. अब इससे क्या लाइन ड्रा की गई पैरेलल टू व्हाट, डायरेक्ट्रिक्स के, तो इस which intersect the parabola at point A and B. तो अब ए के कोऑर्डिनेट निकाल लेंगे तो y is equal to eight a डालो इसमें, है ना, y is equal to minus eight a. तो दिस विल बी, यहाँ पे x square minus minus eight a डाला तो थर्टी टू ए स्क्वायर, ठीक है। ये x इज इक्वल टू आपके पास में कितना आएगा, four root two, four root two a, clear है, प्लस माइनस, ठीक है। तो इसके कोऑर्डिनेट क्या हो गए, ए के, ए के आपके पास में हो गए four root two a and minus eight a, और इसका आपके पास में क्या आ गया, minus four root two a minus eight a. So what is the length of A B, A B की लेंथ आपके पास में कितना हो गया यहाँ पे, एट रूट टू ए। तो square of the length of this, ये आपके पास में सिक्सटी फोर वन टू एट बनेगा, ठीक है। तो यहां से square of the length of A B, this will be A B square S है, ठीक है। ये कितना बन गया आपके पास में, sixty four one two eight, one two eight a square, clear है। तो अब अपने पास में देखो आपके length of the latus rectum कितना है, that is R four a, वो आपके पास में फोर ए है। तो now what is given, so R upon S that is we have, तो ये आपके पास में four a upon one two eight a square equal to one upon sixteen, ठीक है। तो ये आपके पास में थर्टी टू आएगा, ठीक है। इधर ये टू ए की वैल्यू आपके पास में यहाँ पे, तो कितना बन गया ये टू ए, तो a is equal to one upon two, a की वैल्यू वन अपॉन टू बनी तो ट्वेंटी फोर ए आपके पास में किसके इक्वल आएगा, ट्वेल्व के। तो आंसर टू दिस क्वेश्चन भी है ट्वेल्व। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये फंक्शन है एफ डिफाइंड फ्रॉम, उसके डोमेन आपके पास में वन से इंफिनिटी है, ठीक है, be defined in this way. तो फंक्शन क्या दे रखा है देखो, f t when t is equal to two n minus one, तो n belongs to natural number है, ठीक है, minus one raised power n plus one into two. फिर आपके पास में अगर t वेरीज करता है कहां से कहां तक, टू एन माइनस वन से टू एन प्लस वन है, क्लियर है। तो फंक्शन आपको इस तरीके का दे रखा है। तो फंक्शन क्या दे रखा है, two n plus one minus t upon two f two n minus one plus t two n minus one upon two f two n plus one when t varies from this range. अब इसमें देखो आपको फिर आगे जी एक्स को डिफाइन किया, g x is the definite integration having the limit from one to x f t d t. अब इसमें x कहां से कहां तक है, वन से इंफिनिटी तक जा रहा है, ठीक है। Let alpha denote the number of solution of the equation g x is equal to zero. तो आपके पास में इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन क्या है, g x is equal to zero alpha in the interval one to eight. फिर आपके पास में बीटा क्या वैल्यू है इस लिमिट की, when x tends to one, right hand limit दे रखा है यहाँ पे वन प्लस है, ठीक है। Then the value of alpha plus beta, इसकी वैल्यू पूछा है। तो पहले तो देखो अपने पास में यहाँ पर अगर मैं एफ वन की वैल्यू पूछता हूँ तो यहाँ पे जैसे देखो वन रखेंगे तो एफ ऑफ वन क्या आ रहा है आपके पास में, तो, तो n is equal to one रखा तो वन रखा तो आपके पास में टू आ रहा है। तो सिमिलरली आपके पास में थ्री, वह n is equal to two डालोगे यहाँ पे, n is equal to two रखा तो यहाँ पे आपके पास में एफ थ्री, ठीक है, n is equal to two भी है, t is equal to three, ठीक है। तो ये आपके पास में यहाँ पे n की वैल्यू टू डालोगे तो माइनस टू। तो similarly f five is equal to भी है माइनस टू, प्लस का टू सॉरी, तो f ऑफ सेवन भी है इक्वल टू व्हाट, माइनस टू। इस तरीके से alternatively positive negative positive negative आ रहा है, क्लियर है। अब अपने को फंक्शन देखो यहाँ पे क्या है, x की वैल्यू कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, यहाँ से वन से एट है, ठीक है। तो अब अपने को फंक्शन के डिफरेंट फॉर्म अपने को निकालने पड़ेंगे। जब आपके पास में t वन से थ्री है, जब वन से थ्री होगा तो आपके पास में यहाँ पे मैं n की वैल्यू जब वन रखूंगा, ठीक है, इसकी वैल्यू वन आ जाएगी, यहाँ पे क्या आएगा, थ्री आएगा, तो ये आपके पास में वन से थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें फिर आपके पास में देखो फंक्शन के डिफरेंट फॉर्म बनेंगे, तो यहाँ पे फंक्शन के डिफरेंट फॉर्म देखो कैसे बनेंगे। यहाँ पे एफ टी, तो इसके अलग अलग फॉर्म निकाल लेते हैं। जब t कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, t varies from one to three, क्लियर है? तो वन से थ्री जब वेरी करेगा तो यहाँ पर आपके पास में एन इज इक्वल टू मैंने क्या लिखा, वन, वन रखेंगे ना यहाँ पे, तो वन रखोगे तो ये क्या आएगा, एफ ऑफ वन, ये यहाँ पे वन, सो एफ ऑफ ये क्या बनेगा, sorry three minus t upon two, यहाँ पे एफ वन आएगा, एफ वन की वैल्यू कितनी है, टू है, इसका वन एफ वन बनेगा, ये यहाँ पे थ्री आ जाएगा, तो इसकी वैल्यू आपके पास में एन की वैल्यू वन डाली तो इधर क्या बना, टी माइनस वन, ठीक है, और ये आपके पास में माइनस टू आएगा। इसको जब आपने सिंप्लीफाई करते हैं तो इधर ये दो से दो कैंसिल होगा, इधर आपके पास में ये किस फॉर्म में बन गया, four minus two t, four minus two t. अब थ्री से फाइव, थ्री से फाइव में, फिर फाइव से सेवन, ये देख लेंगे, ठीक है, फाइव से सेवन। जब आपको एन इज इक्वल टू यहाँ पे क्या रखेंगे, इसमें टू रखेंगे, जब टू रखोगे यहाँ पे, जब टू रखा तो ये एफ ऑफ थ्री आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। अब इधर जब टू रखा तो इधर क्या बना, एफ ये बनेगा एफ फाइव होगा, यहाँ पे क्या आएगा इसका five minus t upon two, इधर एफ थ्री माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। और ये इधर आपके पास में फिर इसमें दो का डिफरेंस आ जाएगा, टी माइनस थ्री आ जाएगा। जैसे यहाँ पे दो डालोगे तो टी माइनस थ्री और अपॉन टू, इधर आपके पास में टू आएगा। इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये किस फॉर्म में आएगा, यहाँ पे देखो दो टी प्लस का फोर टी और ये कैंसल, दो से दो कैंसल, ऐसा आएगा, इस फॉर्म में आएगा। तो ये क्या बन गया आपके पास में यहाँ पे, तो प्लस का ये दो टी आ जाएगा और इधर आपके पास में ये बना माइनस का तो एट, तो माइनस का एट यहाँ पे आएगा आपके पास में प्लस का two t, two t minus eight इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। तो two t minus eight, four four का डिफरेंस आ रहा है। तो अगले वाले में आपके पास में ट्वेल्व माइनस जो भी आएगा, देखो नेक्स्ट वाले में आपके पास में व्हेन ये इसके कॉरस्पॉन्डिंग देखें फाइव फाइव रखोगे तो यहाँ पे कितना आएगा आपके पास में, थ्री रखोगे तो थ्री रखा यहाँ पे कितना आएगा आपके पास में एफ ऑफ फाइव, तो देखो यहाँ पे थ्री रखा सेवन माइनस, तो दो दो का डिफरेंस आ रहा ना, seven minus t upon two, तो इधर फाइव आ जाएगा, ये टू आएगा, ठीक है, प्लस ये आपके पास में इधर किस फॉर्म में बनेगा, तो इधर माइनस का टू आ जाएगा, इसमें दो का डिफरेंस रहेगा t minus five, t minus five upon two, फिर ये माइनस का टू, तो ये इसको जब सॉल्व करेंगे तो अपने पास में माइनस का टू टी रहेगा, इधर ट्वेल्व माइनस टू टी इस फॉर्म में आया, फाइव से सेवन, ठीक है। फिर वो अगर सेवन से एट जाएंगे तो फिर वो उसमें भी देख लेंगे, सेवन से एट में मतलब सेवन से नाइन जाना पड़ेगा, एट तक तो जाएगा नहीं, तो सेवन से नाइन जब जाएंगे अपने पास में टी वेरिंग वेरीज फ्रॉम, देखो टी कहाँ से कहाँ तक, सेवन से नाइन, तो ये इस पैटर्न में रहेगा। तो इसमें चार चार का डिफरेंस आ रहा है ना आपके पास में ये, तो टू टी माइनस एट आया, इसमें फिर आपके पास में टू टी माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। तो उल्टा चार चार का डिफरेंस रहेगा, तो इसमें टू टी माइनस सिक्सटीन इस फॉर्म में रहेगा। तो आपको जाना तो एट तक ही है ना, ठीक है। तो अब देखो इसमें किस तरीके से ये फंक्शन बनेगा। तो जैसे ये इस फॉर्म में दिया हुआ है, मैंने जो फंक्शन बनाए हैं आपके पास में किस टाइप के बनाए हैं, तो वन से थ्री में फोर माइनस टू टी, फिर फाइव से सेवन में टू टी माइनस एट, तो वो मैं अलग अलग फॉर्म बता देता हूँ। यहाँ से देखो एफ टी ये किस फॉर्म में बना है, यहाँ पे वन से थ्री में आपके पास में क्या लिखा मैंने, four minus two T, four minus two T. फिर थ्री से फाइव में आपके पास में टू टी माइनस एट, फिर फाइव से सेवन में तो इसमें ट्वेल्व माइनस टू टी इस फॉर्म में आ रहा है। तो सेवन से नाइन में, हालांकि जाएंगे तो एट तक ही है, ठीक है, तो ये आपके पास में टू टी माइनस सिक्सटीन ऐसा आ रहा है, ठीक है। अब इसमें मैंने जो फंक्शन बना दिए, इस टाइप का फंक्शन बना दिया। अगर अपने इसके ग्राफ की बात करें, अगर x के फॉर्म में लेते हैं इसको, x के फॉर्म में देखो तो कहां से शुरू हो रहा है, वन से है, ठीक है। तो ये है ना, t कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, वन से थ्री, तो वन पे वैल्यू कितनी आ रही है, टू आ रही है इसकी, वन पे टू, ठीक है, वन थ्री फाइव, यहाँ पे सेवन, इधर नाइन, ठीक है ये। तो अब अपने पास में वन पे क्या टू है, तो थ्री पे इसमें देखो कितना आ रहा है, माइनस टू आ रहा है, तो ऐसा आ रहा ना, ये ये टू और इधर ये कितना आपके पास में माइनस टू, ठीक है, इस तरीके का ग्राफ रहेगा। तो सिमिलरली इधर क्या है आपके पास में देखो, फाइव पे कितना आ रहा है, फाइव पे टू आ रहा है, ठीक है, और थ्री पे फिर वही आपके पास में माइनस टू आ रहा है। तो देखो इसमें ये इस तरीके का रहेगा, ये ये हुआ। तो सिमिलरली आपके पास में सेवन पे, सेवन पे बात करें तो सेवन पे देखो आपके पास में इधर फोर्टीन, तो माइनस का टू आ रहा है, ये ऐसे, तो एट तक यहां जाएगा आपके पास में, ये क्लियर है। अब देखो इसमें जो आपके पास में क्वेश्चन क्या है उसको देखो पहले। अब ये इसमें g x is equal to कह रहा है zero, g x is equal to zero, g x is equal to zero के लिए आपके पास में how many number of solutions. तो देखो मैंने जो ग्राफ बनाया है आपके पास में वन से थ्री में, आपके पास में देखो वन से थ्री में, ठीक है, अगर आप इसमें क्या करोगे एफ टी डी टी करोगे, ये आपके पास में ये वाला पॉजिटिव है, ये वाला नेगेटिव है, तो जीरो हो जाएगा। और क्लियर है, तो यहाँ पे एक सॉल्यूशन मिला आपको। तो सिमिलरली आपके पास में थ्री से फाइव में फिर एक सॉल्यूशन मिलेगा, क्योंकि ये वाला और ये वाला क्या आपके पास में, इनका सम क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। तो सिमिलरली इधर आपके पास में ये वाला और ये वाला क्या होगा आपके पास में, इनका सम भी जीरो आ जाएगा। अब इधर आपको जीरो नहीं मिलेगा, क्लियर है, ये तो नेगेटिव में रहेगा ना। तो आपके पास में कितने सॉल्यूशन हुए, एक दो तीन, ये अल्फा इज इक्वल टू थ्री आ गया।
क्लियर है। अब देखो इसमें आगे क्या है, इसमें आपको क्या है, limit x tends to one plus. अब इसमें वन प्लस लगाएंगे तो मेरे को ये बताओ, जब इसमें वन प्लस लगेगा तो ये आपके पास में क्या हो जाएगा, जीरो बाई जीरो बनेगी इसमें, ठीक है, जीरो बाई जीरो। तो इसको आप क्या करोगे, इस लिमिट को निकालने के लिए बीटा की वैल्यू निकालोगे तो इसको क्या करोगे, ये जीरो बाई जीरो है तो एल हॉस्पिटल लगा दो इसमें, तो लिमिट वन प्लस है ना, लिमिट राइट हैंड लिमिट लेनी है, ठीक है, x tends to one plus, तो क्या आएगा, g dash x upon one, इस फॉर्म में आएगा। तो इधर अपने को अगर इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखो क्या आएगा, g dash x is equal to be have f of x, ठीक है। तो अब एफ ऑफ एक्स का मैंने ग्राफ ये बनाया है, जब क्या एक्स टेंड्स टू वन है, वन प्लस है, तो आपके पास में यहाँ पे लिमिट क्या रहती है इसकी, राइट हैंड लिमिट क्या रहेगी, दो, ठीक है। तो उसमें देखो अपने देखें वो जो लिमिट है ये वाले, तो इसमें limit x tends to one plus, तो ये एफ एक्स आएगा अपॉन वन, है ना। अब इसमें देखो एफ एक्स क्या बनेगा आपके पास से फोर माइनस टू एक्स, इसमें लिमिट लगाओगे when x tends to one plus, तो फोर माइनस टू एक्स है ना यहाँ पे, तो क्या आएगा four minus two that is two. तो ये बीटा की वैल्यू आ गई आपके पास में, बीटा की वैल्यू। तो आपके पास में अल्फा कितना आया, अल्फा हमारे पास में आ गया three, beta is equal to two, so what is alpha plus beta five, clear है। तो इसका आंसर आपके पास में फाइव आ गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो पैराग्राफ है, ठीक है। अब इसमें देखो एस क्या है, एक सेट है having the six elements, X be the set of all the relation from set of relations R from S to S. तो आपके पास में आर क्या है, मतलब एक्स इज द क्या सेट ऑफ रिलेशंस है फ्रॉम एस टू एस। अब वो जो रिलेशंस है फिर उसके लिए क्या कह रहा है, sir that the satisfy the both the following properties. जो रिलेशंस है they satisfy this these two properties, ये प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है। तो R has exactly six elements, तो आर में क्या आपके पास में सिक्स एलिमेंट्स होने चाहिए। फिर आपके पास में बेटा modulus of A minus B greater than equal to two होना चाहिए, यानी जो आपके पास में आर में ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे उनके डिफरेंस का modulus greater than equal to two होना चाहिए। तो क्लियर है। तो अब आपके पास में देखो उनमें से how many number of ordered pairs are possible जिनका डिफरेंस का modulus greater than equal to two रहेगा। तो वो देखो आपके पास में एक तो वन के साथ में आपके पास में one three, one four, one five ऐसा रहेगा, वन सिक्स, ठीक है, इनके आपके पास में पलट कर भी आ जाएंगे, ठीक है। ऐसे फिर आपके पास में टू टू फोर टू सिक्स, ठीक है, इससे आपको क्या मिलेंगे, देखो ये एट मिलेंगे, तो रिवर्स में भी लिख देना और इनको चेंज कर देंगे, उनका डिफरेंस का मॉडुलस हमारे पास में क्या रहेगा, दो या दो से बड़ा, ठीक है ना। अब आपके पास में देखो इधर तो टू सिक्स टू फाइव, इसमें सिक्स आएंगे आपके पास में, ठीक है, पलट के भी लिखना है। फिर आपके पास में three five three five three six ऐसा रहेगा, ठीक है, तो इसमें आपके पास में चार इसमें आ जाएंगे, ठीक है, एटीन हो गए। फिर आपके पास में फोर सिक्स, इसमें दो रहेंगे, ठीक है, पलट के लिख देते हैं ना, तो ये आपके पास में सिक्स फोर फोर सिक्स, तो ये टोटल कितने हो गए ट्वेंटी। तो आपके पास में ट्वेंटी ऑर्डर्ड पेयर्स आएंगे। इन ट्वेंटी ऑर्डर्ड पेयर्स में से आप सिक्स ऑर्डर्ड पेयर लेकर यू कैन हैव, मतलब इतने आपके पास में you will have the so many number of relations. तो ट्वेंटी में से ट्वेंटी ऑर्डर्ड पेयर में से सिक्स ऑर्डर्ड पेयर लेने हैं, ठीक है, सिक्स ऑर्डर पेयर लेने हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे। तो आपके पास में क्या आएगा, तो कितने ऑर्डर पेयर्स हैं यहाँ पे ट्वेंटी, तो इसमें आप ट्वेंटी में से सिक्स एलिमेंट लेकर this is the number of way selecting the number of relations R, ठीक है, तो इतने आपके पास में नंबर ऑफ रिलेशंस बनेंगे R which are defined from S to S and which satisfy the these two property, इन दोनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है। तो यहाँ पे एम कितना हो गया आपके पास में ट्वेंटी, क्लियर है। फिफ्टींथ क्वेश्चन में आपके पास में यहाँ पर क्या है, तो सेट एस में आपके पास में सिक्स छह एलिमेंट्स है और आर क्या रिलेशन है फ्रॉम एस टू एस से, तो आर वो इन दोनों प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो आपके पास में वन से आपके पास में क्या क्या बनेंगे, जैसे one three one four one five one six है ना, ये ऐसे आ जाएंगे। ये आपके पास में ट्वेंटी ऑर्डर्ड पेयर्स आ जाएंगे ऐसे। तो ऐसे फिर आपके पास में इसमें क्या आएगा, इसको अपने रिपीट भी कर देंगे, तो ये इस टाइप से देखो। फिर आपके पास में टू का टू के बनाएंगे तो टू का फाइव, ये मैंने टू का फाइव, फिर आपके पास में टू फोर टू सिक्स ऐसे होंगे, थ्री ये बनेंगे, ठीक है। फिर ऐसे आपके पास में थ्री के बनेंगे, थ्री फाइव थ्री वन, ठीक है, थ्री सिक्स थ्री ये बनेंगे, फोर के बनेंगे, फिर आपके पास में फोर का वन के साथ में फोर का फाइव, फोर का सिक्स के साथ में, फिर फोर का आपके पास में टू के साथ में, ठीक है। तो सिक्स के बनेंगे आपके पास में सिक्स वन, ठीक है, तो ये आपके पास में सिक्स वन और सिक्स टू सिक्स थ्री, ठीक है, सिक्स फोर, ऐसा हो गया। फिर फाइव के बना लो, five one five three five वन फाइव थ्री और फाइव, तो आपके पास में फाइव वन फाइव थ्री और फाइव के आपके पास में टू के साथ है ना, ये ट्वेंटी आएंगे। उसको अगर अपने उल्टा करके देखें तो अब इसमें तो इस क्वेश्चन में क्या है आपके पास में y क्या है, the range of R has exactly one element. तो आपके पास में अब ऐसे आपको R देखने हैं जिनमें क्या है, रेंज क्या होनी चाहिए, एग्जैक्टली वन एलिमेंट होनी चाहिए, और उसमें नंबर ऑफ ऑर्डर्ड पेयर्स कितने होने चाहिए, छह होने चाहिए। तो मैक्सिमम आपके पास में चार ऑर्डर्ड पेयर्स बनेंगे जिनकी रेंज क्या रहेगी, वन एलिमेंट रहेगा। जैसे देखो आपके पास में इसका ले लें तो आपके पास में थ्री वन फोर वन, ठीक है, फाइव वन, तो इधर सिक्स वन, या फिर आपके पास में क्या रहेगा तो सिक्स वाले ले सकते हैं वन सिक्स, यानी फिर आपके पास में two six three six four six, ठीक है। अब इसमें आपके पास में मैक्सिमम तो चार ही ऑर्डर्ड पेयर्स आते हैं जब आपके पास में उसमें रेंज क्या रहे, ओनली वन एलिमेंट। तो इसमें आपके पास में छह तो नहीं रहेगा, तो एन वाई क्या होगा आपके पास में जीरो हो गया। क्लियर है। अब इसमें बात करते हैं, देखो फिर आगे क्या है, एन जेड, एन जेड की बात करते हैं तो एन जेड क्या है आपके पास में, यहां पर आर बिलोंग्स टू एक्स है, R is the function from S to S. अब ये तो पता है हमें आर में क्या छह एलिमेंट है, ठीक है। तो आर में जब छह एलिमेंट है तो उसकी बात करते हैं, तो जब छह एलिमेंट है तो वन कितने से आपके पास में रिलेटेड हो सकता है, one will have the relation with किस किस किसके साथ में आपके पास में थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसा होगा, ठीक है। तो तो सिमिलरली आपके पास में टू के साथ में two four five six, so three का आपके पास में किस किस के साथ में वन ऐसा होगा, ठीक है, वन फाइव और सिक्स में। फिर फोर का किस किस के साथ में हो सकता है आपके पास में वन फाइव वन सिक्स, ठीक है, ये बनेगा, और टू के साथ में ये ऐसा होगा। फिर सिमिलरली आपके पास में फाइव का क्या बनेगा, वन थ्री और इसमें बनेगा आपके पास में वन थ्री और टू का बनेगा, ये बनेगा, ठीक है। ये इतने ऑर्डर पेयर्स आपके पास में one three one four one five one six ऐसे बनेगा। तो सिमिलरली सिक्स के देखो, सिक्स का वन के साथ में, टू के साथ में, फोर के साथ में, ठीक है, ऐसे बन जाएगा, और थ्री के साथ में इनका देखो आप ये ऑर्डर्ड पेयर बनेंगे, इनका जो डिफरेंस का मॉडुलस वैल्यू है वो greater than equal to two रहेगा। क्लियर है। अब आपके पास में ये छह सेट आपके पास में इस तरीके से हो गए। तो in function you have to define the R as a function, function बनाना है फ्रॉम एस टू एस। तो ये वन क्या है आपके पास में, जैसे वन थ्री से फोर से ऐसे बनेंगे ऑर्डर्ड पेयर्स, वन का थ्री से वन का फोर के साथ में एग्जैक्टली वन एलिमेंट से रिलेटेड रहेगा। तो वन का या तो थ्री से रहेगा, या वन का फोर से रहेगा, या वन का फाइव के साथ में, या सिक्स का वन का सिक्स के साथ में, या सिक्स का वन के साथ में, ऐसे रहेगा। तो ये कितने वे से आपके पास में हो सकता है यहाँ पे फोर सी वन। तो नंबर ऑफ फंक्शंस क्या बनेंगे, फोर सी वन, इधर क्या आएगा थ्री सी वन, तो इधर बनेगा थ्री सी वन और इधर three C one, three C one और three C four C one. तो ये आपके पास में यहाँ पे छह एलिमेंट आ गए, छह ऑर्डर्ड पेयर्स आ गए। तो नंबर ऑफ फंक्शंस क्या बनेंगे आपके पास में यहाँ पे, तो four C one, three C one, three C one, तो three C one into four C one, ये आपके पास है four square three ratio four, ठीक है। तो अब ये सिक्सटीन, तो ये आपके पास में इसको क्या करो आप, थ्री का स्क्वायर थर्टी सिक्स का स्क्वायर करें, तो ये के स्क्वायर के बराबर है, तो के यहाँ पे आपके पास में कितना आ गया, मॉडुलस ऑफ के थर्टी सिक्स, ओके। तो ये आंसर इसका थर्टी सिक्स आ गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें क्या है, फंक्शन है f defined from zero to pi, है ना, दिस इज द डोमेन, और रेंज कहां से कहां, जीरो से one. Be a function f x is equal to क्या दे रखा है, साइन स्क्वायर एक्स, और जी फंक्शन दे रखा है आपको क्या, जीरो से पाई बाई टू से जीरो से इन्फिनिटी, है ना। अब इसमें देखो जी एक्स फंक्शन ये दे रखा है। अब अपने को पहले इसकी वैल्यू पूछे, तो देखो भी इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास में, मैं पहले इसकी बात करता हूं, जीरो से pi by two g x, ठीक है। इसका ये एक्चुअल में है क्या आपके पास में, पाई बाई टू और जी एक्स, तो आपके अंडर में pi x upon two minus x square d x. तो एक्चुअल में ये देखो, अगर अपने देखें इक्वेशन किसकी है, इसको मैं वाई के इक्वल लेट कर लेता हूँ, तो अंडर में pi x upon two minus x square, तो इसको स्क्वेयरिंग किया तो देखो x minus pi by four whole square plus y square, ठीक है। दिस इज आपके पास में दोनों तरफ पाई स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन यानी पाई स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन, ये एक सर्कल का इक्वेशन आ गया जिसका आपके पास में रेडियस कितना पाई बाई फोर है एक्चुअल में, ठीक है, जिसका सेंटर क्या आपके पास में, सेंटर यहां पे आपके पास में pi by four comma zero, clear है। तो ये सेमी सर्कल बनेगा इससे, तो तो सेमी सर्कल का एरिया पूछा है ना, तो आपको यहां से जीरो से पाई बाई टू, तो एक्चुअल में ये क्या है, सेमी सर्कल का एरिया है from zero to pi pi by two, radius उसका कितना है पाई बाई फोर है, तो one upon two pi square upon sixteen into आपके पास में पाई स्क्वायर, ठीक है, इंटू पाई है ना, पाई आर स्क्वायर, तो ये बन गया पाई क्यूब अपॉन थर्टी टू। तो इसकी वैल्यू हमारे पास है पाई क्यूब अपॉन थर्टी टू आ गई। अब बात करते हैं इसकी, ठीक है, तो ये देखो अब आपके पास में, तो नेक्स्ट फंक्शन आपके पास में ये है, तो एफ एक्स आपको पता है, तो इसमें लिमिट कहां से कहां तक है, देखो लिमिट इसमें जीरो से पाई बाई टू, देखो जीरो से pi by two f x g x, ऐसा ही है, ठीक है। तो अब इसको देखो अपने आई वन लेट कर लेते हैं, आई वन यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू डालते हैं। एफ एक्स आपके पास में जीरो से pi by two sine square x है, साइन स्क्वायर एक्स, ये अंडरूट में क्या आ रहा है यहाँ पे pi x upon two minus x square d. अब इसमें अगर आप किंग रूल लगाते हैं ना, किंग रूल यानी फोर्थ प्रॉपर्टी, तो यहाँ पे क्या करोगे, ये कॉस में बदल जाएगा, ये सेम वैसा का वैसे ही रहेगा। जब x की जगह क्या लगाओगे आप, pi by two minus x, तो सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा। तो ये आई वन बनेगा आपके पास में जीरो से पाई बाई टू, तो कॉस स्क्वायर एक्स, तो इधर आपके पास में pi x upon two minus x square d x, ठीक है। अब इसको दोनों को ऐड करेंगे तो आपके पास में ये वाला तो वन हो गया, तो इधर क्या आएगा टू आई वन, तो लिमिट कहां से कहां, जीरो से पाई बाई टू, इस फॉर्म में आ गया। तो अंडरूट में pi x upon two minus x square ये हुआ। फिर आपके पास में ये वही वही बन गया आपके पास में, ठीक है। तो इसमें इसमें क्वेश्चन में थोड़ा सा यहाँ पे क्या है, दो है, यहाँ पे दो है, ठीक है, ये सही है, यहाँ पे दो है क्वेश्चन में। तो अब इसमें इसकी वैल्यू निकालेंगे, मैंने अभी ये एरिया निकाला ही है, क्या है, this is the area of semi circle, ठीक है। वो आपने कितना निकाला है, ये pi square upon thirty two, pi square upon thirty two, तो ये pi square pi cube sorry pi cube upon thirty two, यही है ना, टू आई वन, इस तरीके से आ रहा है। तो ये आई वन किसके बराबर हो गया, पाई क्यूब अपॉन सिक्सटी फोर, इसको दो से मल्टीप्लाई करोगे two I one is equal to pi cube upon thirty two, इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। तो एक्चुअल में देखो इसकी वैल्यू आपके पास में टू इन टू, तो ये पाई क्यूब, इसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया, दो से मल्टीप्लाई किया तो ये टू आई वन हो गया, तो इसकी वैल्यू मैंने अभी निकाली है pi cube upon thirty two, इसकी वैल्यू हमने निकाली है वो कितनी है, pi cube upon thirty two, so this we have zero, ये जीरो के इक्वल आ रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट पार्ट देखो इसमें, next part be the function defined by, तो नेक्स्ट पार्ट में इसकी वैल्यू पूछा है, इसकी वैल्यू मैंने अभी निकाली है आपके पास में, ठीक है। तो ये तो सिक्सटीन इसकी वैल्यू हमने निकाली थी, तो टू आई वन ये था ना आई वन, तो पाई क्यूब अपॉन सिक्सटी फोर है ना। तो देखो अब इसकी वैल्यू, तो pi cube sixteen pi cube, तो pi cube upon sixty four, this is आपके पास में वन अपॉन फोर, इसकी वैल्यू कितनी आई जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो इसका आंसर जीरो पॉइंट टू फाइव। तो ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन था ग्यारह से लेकर सेवनटीन तक। Okay, thank you.
Hello, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम JEE ADV 2024 का पेपर 2 फिजिक्स का वो डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें सेक्शन 1 के अंदर चार क्वेश्चंस है, सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस है, जिसमें प्लस थ्री माइनस वन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें क्या बोल रखा है, मैग्नेटिक फील्ड का क्वेश्चन है। इसमें क्या बोल रखा है कि एक रेक्टेंगुलर ट्रायंगुलर रीजन जो है, इस इक्विलेटरल ट्रायंगुलर रीजन के अंदर एल लेंथ दे रखी है। इसमें इसमें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पॉइंटेड जेड डायरेक्शन है, बाहर की ओर मैग्नेटिक फील्ड इसमें बोल रखा है। एक दूसरा रेक्टेंगुलर मतलब एक दूसरा लूप और है पी क्यू आर, और ये जो लूप है ये भी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, हाइट जिसकी एल है, और ये एक्स इक्वल टू जीरो पर इनिशियली ये पोजीशन दे रखी है। अब टी बराबर जीरो पर ये स्टार्ट कर रहा है नीचे की ओर, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर करना स्टार्ट कर रहा है। तो जो लूप है वो ओरिएंटेशन चेंज नहीं हो रहा है, कंटिन्यूसली इसको क्रॉस करता हुआ जा रहा है। तो इस कंडीशन में पूछा हुआ है कि कौन सा ग्राफ रिप्रेजेंट करेगा induced EMF as a function of distance. ठीक है, तो देखें इसके अंदर जैसे ये एंटर करना स्टार्ट होगा तो थोड़ा बहुत भी जैसे एंटर करेगा ये पार्ट इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो मोशनल ईएमएफ की वजह से हम बोल सकते हैं कि स्टार्टिंग और लास्ट पॉइंट को ज्वाइन करके इस वाली लेंथ के बराबर इंड्यूस्ड ईएमएफ लिख सकते हैं बी वी एल के बराबर, ये होगा। जैसे जैसे ये नीचे की ओर बढ़ेगा उसके साथ साथ ये जो लेंथ है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट इंक्रीज होता जाएगा। तो शुरुआत में क्या होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू इंक्रीज होगी, लेकिन ये वैल्यू तब तक इंक्रीज होगी जब तक ये इस वाली सिचुएशन में नहीं पहुंच जाए, क्योंकि इसके बाद क्या होगा कि इस वाले पार्ट पे, नीचे वाले पार्ट पे इंड्यूस ईएमएफ है, लेकिन इस ऊपर वाले पार्ट में भी इंड्यूस ईएमएफ आना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब सिचुएशन ये ऐसी बनेगी, ये कंडीशन और इस तरह की सिचुएशन। तो पहले ये इंड्यूस्ड ईएमएफ हो रखा था इतना पार्ट का, लेकिन जैसे ये पार्ट नीचे की ओर आएगा इधर की ओर इंड्यूस ईएमएफ और आना स्टार्ट हो जाएगा। तो टोटल इंड्यूस्ड ईएमएफ ये और ये अपोजिट होने की वजह से, मतलब बैटरी के टर्मिनल सेम है, लेकिन ओवरऑल लूप के अंदर देखेंगे तो इंड्यूस्ड ईएमएफ अपोज करता हुआ होगा, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू अब डिक्रीज होना स्टार्ट होगी। अब ये डिक्रीज कब तक होगी, जब तक ये रीजन बिल्कुल सिमेट्रिक नहीं हो जाए दोनों तरफ, इस वाली सिचुएशन तक इंड्यूस्ड ईएमएफ डिक्रीज होता गया, डिक्रीज होते होते जीरो हो जाएगा इस सिचुएशन तक। इसके बाद जब नेक्स्ट सिचुएशन जाएगी अब बढ़ना स्टार्ट होगा, और लास्ट सिचुएशन जब ये रहेगी इसमें, मतलब ये कंप्लीटली बाहर आ जाएगा, उस टाइम तक इंड्यूस्ड ईएमएफ इसके अंदर दूसरी डायरेक्शन में, मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव डायरेक्शन में इंक्रीज होता जाएगा, और मैक्सिमम वैल्यू आएगी इसके लास्ट में बी वी और इस लेंथ के बराबर, ये जो लेंथ आएगी इतनी बिल्कुल लास्ट में एंड टाइम पर। तो यहाँ पर इंड्यूस्ड ईएमएफ यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है कि पहले इंड्यूस्ड ईएमएफ इंक्रीज हुआ नेगेटिव डायरेक्शन में एक सर्टेन वैल्यू तक, फिर उसके बाद ये वाला रीजन था जब ये क्रॉस करना स्टार्ट करा था इक्वल हो गए थे, क्रॉस करना स्टार्ट किया और इक्वल हो गए, तब तक ये डिक्रीज होना स्टार्ट हो गए, जीरो तक पहुंच गया। इसके बाद वाले रीजन में यहाँ तक इंड्यूस्ड ईएमएफ इंक्रीज हुआ, जो मैक्सिमम है बाकी कंडीशंस में, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ इंक्रीज होता हुआ मैक्सिमम तक पहुंच गया। तो फर्स्ट ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग करेक्ट हो जाएगा, बाकी ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग मैच हो नहीं रहे। तो ये एक्सप्लेनेशन ये दे रखा है कि फर्स्ट वाले रीजन में ये इंक्रीज होता जा रहा है, प्रोपोर्शनल टू एक्स है, और इस वाली सिचुएशन पे आते आते ये जीरो हो गया था जब बिल्कुल सिमेट्रिक हो गया, फिर बाद में इंक्रीज होता हुआ है इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड में एक पार्टिकल है मास एम का, जो ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर में मूव कर रहा है सर्कुलर पाथ में, रेडियस आर नॉट है, टाइम पीरियड टी नॉट है इसका। अब इसमें एक एडिशनल सेंट्रल फोर्स और एक्ट कर रहा है इस पे, जिसकी वजह से potential energy M alpha R cube है, अल्फा पॉजिटिव कांस्टेंट है, आर डायमेंशन दे रखा है डिस्टेंस का, और particle same circular orbit R naught में मूव कर रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स प्लस इस पोटेंशियल की वजह से, तो नया टाइम पीरियड इसका टी वन है, तो ये वैल्यू पूछी हुई है। तो पहले वाला जो टाइम पीरियड था वो टी इक्वल्स टू हो गया two pi root R cube by G M, ये पहले का टाइम पीरियड था इसका। नए वाले टाइम पीरियड के टाइम पर हमने इसकी वजह से भी फोर्स लिखना है, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स लिखा हुआ है G M M by R square, ये सेंटर की तरफ फोर्स लगा हुआ। दूसरा इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो minus D U by D R, ये फोर्स होगा, डिफरेंशिएट करेंगे तो M by M alpha R की पावर माइनस थ्री था, डिफरेंशिएट किया माइनस थ्री, एक माइनस और है प्लस आर की पावर फोर, ये फोर्स हो जाएगा। ये प्लस है मतलब अवे लग रहा होगा, तो नेट फोर्स इस पे ये माइनस सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, तो ये force M V square by R के बराबर लिख सकते हैं या एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर लिख सकते हैं। यहां से ओमेगा कैलकुलेट कर सकते हैं, नया वाला टाइम पीरियड कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये कैलकुलेशन है कि नेट फोर्स जो था वो M V square by R के बराबर लिख दिया और इससे टाइम पीरियड कैलकुलेट किया, ये नया वाला, पुराना टाइम पीरियड ये था, कैलकुलेशन थी आगे, ये वैल्यू पूछी थी, तो यहाँ पर ये वैल्यू आ जाएगी three alpha G M upon R naught square, three alpha, A option इसके करस्पॉन्डिंग करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक मेटल टारगेट है, एटॉमिक नंबर सेवेंटी से Z equals to forty six, highly energy electron beam से बम्बार्डिंग की है और एक्सरेज इमिट हो रही है टारगेट जो भी मेटल था उसको एनालाइज करने के लिए। तो रेशियो बता रखा है wavelength of K alpha line और कट ऑफ वेवलेंथ का। कट ऑफ वेवलेंथ तो एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल पे डिपेंड करेगा, तो एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल तो चेंज किया नहीं है। दूसरा एक और बोल रखा है, दूसरे वाले पे z equals to forty one, same electron bombarding किए हुए हैं, तो दोनों के अंदर जो कट ऑफ वेवलेंथ है वो सेम है, लेकिन के अल्फा की वैल्यू चेंज होगी। अब के अल्फा कैसे है, तो मॉजलेज लॉ के according root nu equals to A Z minus B, इसको लिख सकते हैं सी बाई लेमडा रूट, तो स्क्वायर कर देंगे तो one by lambda proportional to Z minus B का होल स्क्वायर, और के अल्फा के लिए बी की वैल्यू वन ले लेते हैं, तो इसलिए यहां पर जो लेमडा वेवलेंथ होगी वो इसके स्क्वायर के inversely proportional, z minus one के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, और जो कट ऑफ वेवलेंथ है इनका रेशियो।
मतलब इस तरह से प्रोपोर्शनल आएगा ये रेशियो जो आएगा इसका। अब यहाँ पर पहले इसका वैल्यू जो दे रखा है वो दे रखा है टू, तो यहाँ पर ये रेशियो जो है two one by Z minus one, forty six minus one, forty five का स्क्वायर, ये प्रोपोर्शनल टू टू था पहले। दूसरे वाली कंडीशन में यही रेशियो पूछा हुआ है, दूसरे वाले कंडीशन में z की वैल्यू फोर्टी वन है, z की वैल्यू फोर्टी वन है तो यही रेशियो रहेगा, लेकिन one by forty one minus one, forty का स्क्वायर के प्रोपोर्शनल ये रेशियो आ जाएगा r, तो इसलिए आर बाई टू की वैल्यू हो जाएगी फोर्टी फाइव बाई फोर्टी का स्क्वायर, ये वैल्यू है। तो ये वैल्यूज पूछी हुई है, यहाँ पर ये वैल्यू आ जाती है अपनी, वही है one by lambda R Z minus one का होल स्क्वायर, और जो कट ऑफ वेवलेंथ है S C by E V naught, तो जो रेशियो है वो रेशियो आ जाएगा दोनों का फोर्टी फाइव बाई फोर्टी का स्क्वायर इंटू टू, और लगभग वैल्यू टू पॉइंट फाइव थ्री के आसपास। आंसर इसके करस्पॉन्डिंग अपना ए करेक्ट हो जाएगा। थर्ड के बाद क्वेश्चन नंबर फोर, फोर में एक वायर दे रखा है, इसको बेंड किया सर्कुलर लूप में और दो एंड इसके एक्सटेंड कर दिए टेंजेंशियली सेम पॉइंट से लूप में, जो पी और क्यू पॉइंट यहाँ पे बता रखे हैं। वायर का मास जो दे रखा है एम है, रेडियस इसकी आर है, uniform vertical magnetic field B naught यहाँ पे ये शो किया हुआ है। इनिशियली वर्टिकली डाउनवर्ड लूप है और acceleration due to gravity G ये इस पोजीशन पे था, कंडक्टर का सपोर्ट पी और क्यू पर है। करंट आई पास कर रहे हैं लूप से, तो लूप टर्न हो रहा है इस पी क्यू लाइन के अबाउट थीटा एंगल पर, तो थीटा की वैल्यू बतानी है कितनी होगी। तो यहाँ पर जैसे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक लूप रखा हुआ हो तो लूप पर टॉर्क लगता है, torque equals to M cross B के बराबर। तो इस पर टॉर्क लगेगा एम, एम की वैल्यू हो जाती है N number of turn one, current I, R square B, और जो एंगल होता है वो हम लेते हैं एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में। तो बाद में जो भी इनके बीच में एंगल होगा रोटेट करने के बाद, सपोज ये सिचुएशन हो गई, इधर से इस वाले डायग्राम को बना रहे हैं, ये वर्टिकल से थीटा एंगल रोटेट हो गया, तो ये इसके एम की डायरेक्शन है, ये इसके बी की डायरेक्शन है, ये एंगल थीटा है, तो इनके बीच में एंगल आ जाएगा 90 माइनस थीटा। तो ये हो जाएगा M B sine 90 minus theta means cos theta. अब इसका टॉर्क एम जी से बैलेंस हो रहा होगा, जिसकी वजह से ये इस थीटा एंगल पर रुक जाएगा। एम जी का टॉर्क हो जाएगा इस वाले पॉइंट के अबाउट, मतलब इस पॉइंट के अबाउट, एम जी सेंटर पे लगा, एम जी इंटू आर, और एंगल हो जाएगा दोनों के बीच में थीटा, तो M G R sine theta. तो इस टॉर्क को बैलेंस करेंगे और टॉर्क को बैलेंस करके यहाँ पे थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे इससे। तो ये क्या हुआ है, टॉर्क जो है M G R sine theta वो मैग्नेटिक फील्ड के टॉर्क से बैलेंस किया हुआ है, तो टेन थीटा की वैल्यू आ गई I pi R B naught by M G, तो आई पाई, तो फर्स्ट आंसर इसके करस्पॉन्डिंग हो जाएगा। Next question number five, next section है, सेक्शन टू में तीन क्वेश्चन है, मोर देन वन करेक्ट है इसमें।
करेक्ट पे फोर, पार्शियली मार्किंग है, नेगेटिव माइनस टू है इसमें। फर्स्ट क्वेश्चन है कि एक small electric dipole P naught given है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई इसके सेंटर के अबाउट आर डिस्टेंस पर रखा हुआ है स्फीयर के सेंटर से, एक स्फेरिकल शेल है आर रेडियस की, इसके सेंटर से आर डिस्टेंस पर। सरफेस चार्ज डेंसिटी इसकी सिग्मा दे रखी है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है स्फेरिकल शेल पे। Dipole initial orientation theta naught small angle दे रखा है, तो डिस्टेंस आर पे रुका हुआ है और डाइपोल को रिलीज कर दिया इस वाली पोजीशन से, तो डाइपोल में ट्रांसलेशन नहीं मान रहे, यहाँ पे केवल आर नॉट रोटेशन कंसीडर करना है अपन को। तो यहाँ पर बोल रखा है कि रिलीज कर दिया अगर रेस्ट से, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ए बोल रखा है कि डाइपोल जो है वो स्मॉल ऑसिलेशन करेगा किसी भी फाइनाइट वैल्यू ऑफ आर के करस्पॉन्डिंग। दूसरे में बोल रखा है कि डाइपोल स्मॉल ऑसिलेशन करेगा अगर आर की value greater than capital R है। मतलब फर्स्ट ऑप्शन में तो बोल रखा है आर की कोई भी वैल्यू, सेकंड बोल रखा है आउटसाइड। सेकंड मेंशन किया हुआ है कि आउटसाइड, फर्स्ट बोल रखा है इनसाइड। तो अगर इनसाइड रखा हुआ है तो डाइपोल इस स्फेयर के इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड होगा नहीं, शेल है, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा तो इस पर कोई टॉर्क नहीं लगेगा, तो इनसाइड तो ऑसिलेशन होगा नहीं, आउटसाइड हो सकता है। तो पहला ऑप्शन जो है अपना वो गलत है कि हर जगह ऑसिलेशन तो नहीं होगा, बाहर ऑसिलेशन हो सकता है, चेक करेंगे, उसकी फ्रीक्वेंसी चेक करनी है आउटसाइड के लिए। तो ऑसिलेशन के लिए चेक करते हैं इसमें, तो टॉर्क लगेगा इस पे P क्रॉस E जब आउटसाइड है उस कंडीशन में, तो टॉर्क की वैल्यू हो जाएगी P outside electric field one upon four pi epsilon naught, इस पे चार्ज है Q, सिग्मा दे रखा है तो sigma into area four pi r square, तो K Q by R square electric field P E sine theta. Small angle है तो टॉर्क लिख सकते हैं यहां से, फोर पाई कैंसिल कर दूं, sigma R square P by epsilon naught small r square theta, ये टॉर्क हो जाएगा। टॉर्क थीटा के प्रोपोर्शनल है, मतलब एस एच एम होगा, ऑसिलेशन होगा इसका, तो ऑसिलेट करेगा इस वाले पोजीशन में यहाँ पर। अब ऑसिलेशन का टाइम पीरियड कितना होगा, तो इस वाले टर्म को यूज करते हुए net torque equals to I alpha लिख दें, तो ऑसिलेशन में फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी ये divide by I, omega square की वैल्यू, तो sigma r square P by epsilon naught r square by I का रूट, ये ओमेगा आ गया इसका। अब पहले ऑप्शन में बोल रखा है r equals to two r रख दें, सेकंड ऑप्शन में बोल रखा है r equals to ten r रख दें, तो एसी में आर की जगह वैल्यू पुट करनी है टू आर और टेन आर, तो उनके करस्पॉन्डिंग जो आंसर है फर्स्ट इनकरेक्ट हो ही गया था, सेकंड करेक्ट है, और डी वाला जो है ये इसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू मैच हो जाएगी, तो बी और डी इसके करस्पॉन्डिंग करेक्ट है। तो वही दे रखा है टॉर्क, ओमेगा की वैल्यू कैलकुलेट की हुई है और अलग अलग वैल्यूज के corresponding r equals to two r के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू आ रही है और टेन आर के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू। ठीक है, next question, question number six में एक टेबल पर टेनिस बॉल रेडियस दे रखी है उसकी, टेबल टेनिस बॉल की, मास दे रखा है इसका, स्लोली पुश किया है एक स्विमिंग पूल में डेप्थ 0.7 मीटर तक बिलो द वाटर सरफेस, और वहाँ से रिलीज कर दिया इसको। अब वाटर से इमर्ज होते टाइम पर इसकी स्पीड v है और वेट हो नहीं रहा, तो किसी तरह का अपन को और कोई रेजिस्टिव फोर्स कंसीडर नहीं करना, विस्कस फोर्स दे रखा है नीचे वैल्यू, और राइज हो रहा है हाइट एच तक। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से करेक्ट है वो पूछा हुआ है। तो पहले मैं पूछा हुआ है कि वर्क डन पुश करने में कितना करना पड़ेगा, तो जब इसको पुश कर रहे होंगे डाउनवर्ड तो एक तो नीचे की ओर एमजी लगेगा, एक विस्कस फोर्स लगेगा इस पर, sorry buoyancy force, buoyancy force लग गया density of liquid volume of object into g के बराबर, ये लगना है इस पर। मास दे रखा है तो वॉल्यूम को लिख सकते हैं mass upon density of object, ये आएगा। और नीचे की ओर पुश कर रहे हैं तो पुश करने के लिए ये फोर्स लगाना पड़ेगा, तो इनके अगेंस्ट जो भी वर्क करना पड़ रहा है वो टोटल वर्क करना पड़ेगा, तो वर्क डन आ जाएगा, work done by buoyancy force, buoyancy force into distance d, work done by F plus work done by buoyancy force, buoyancy force into d negative का, plus work done by gravity M G D equals to zero, slowly लेके जा रहे थे, तो वर्क डन बाई एफ आ जाएगा यहाँ से एम जी डी माइनस का plus buoyancy force into D के बराबर। यहाँ से हमें बॉयंसी फोर्स की वैल्यू पता ही है, ये गिवन है, यहाँ से इससे कैलकुलेट कर लेंगे। मास गिवन है, ग्रेविटी गिवन है, डेंसिटी दे रखा है और ऑब्जेक्ट की रेडियस दे रखी है, तो यहाँ से वॉल्यूम लिख सकते हो। तो ये वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट होगी वर्क की वैल्यू, तो वर्क की वैल्यू आ जाती है 0.077 जूल के बराबर। फिर बोल रखा है कि यहाँ पर अगर विस्कस फोर्स को नेग्लेक्ट करते तो इसकी स्पीड कितनी होगी, तो जैसे रिलीज करोगे, रिलीज करने के बाद इस पे फोर्सेज हो गए buoyancy force minus M G, net force equals to M A. यहां से एक्सेलरेशन कैलकुलेट करेंगे, यहां तक आते आते velocity v equals to under root two A H के बराबर, ये वेलोसिटी हम कैलकुलेट कर सकते हैं इसके अंदर, ये वेलोसिटी मिलेगी इसको, तो वेलोसिटी सेवन मीटर पर सेकंड इसकी आ जाएगी। और जैसे वेलोसिटी मिली, इस वेलोसिटी से कितनी मैक्सिमम हाइट तक ऊपर जाएगा, अब ग्रेविटी के अंदर जा रहे हैं तो बाद में इसकी हाइट कैलकुलेट कर सकते हैं इस वाली वेलोसिटी से v square upon two g के बराबर, ये फर्दर इस किसी हाइट तक जाएगा, यहाँ पे ये हाइट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शंस में आते हैं, फर्स्ट ऑप्शन में वर्क डन कैलकुलेट कर लिया, work done by buoyancy force, gravity और बॉयंसी फोर्स का डिफरेंस ले रखा है 0.077 आ जाएगा, और वही energy conservation half M V square equals to 0.077, तो वेलोसिटी इसकी आ जाएगी इससे 7 मीटर पर सेकेंड। फिर नेट फोर्स जो है वो आ गया 0.11, उसके अलावा विस्कस फोर्स के अलावा, तो इसका एक्सेलरेशन वेलोसिटी मैक्सिमम आ गई, विस्कस फोर्स की वैल्यू इतनी है, तो यहाँ पर रेशियो पूछा हुआ है कि नेट फोर्स और विस्कस फोर्स का रेशियो कितना है। तो हाइट की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट करेंगे अपन, तो हाइट की वैल्यू इस वाले पार्ट में हाइट की वैल्यू ये, इससे वैल्यू थोड़ी ज़्यादा ही आती है इसकी हाइट की वैल्यू, तो ये ऑप्शन अपना इनकरेक्ट है। डी वाले ऑप्शन में पूछा हुआ है कि work done, sorry viscous force के अलावा बाकी जो फोर्सेज है उनका मैग्नीट्यूड और विस्कस फोर्स जो मैक्सिमम है इनका रेशियो कैलकुलेट करना है। तो यहां पर बाकी जो फोर्सेज हो गए, ये फोर्सेज हो गए इतने 0.11, और जो विस्कस फोर्स है, ये विस्कस फोर्स हमने वेलोसिटी जब 7 मीटर पर सेकंड कंसिडर की है उसके करस्पॉन्डिंग एक बार चेक कर रहे हैं कि बिना विस्कस फोर्स के वेलोसिटी इतनी आ रही थी, तो मैक्सिमम अगर वेलोसिटी ले ले तो विस्कस फोर्स के साथ इसका रेशियो 500 बाई 9 आ जाता है। लेकिन क्योंकि ये वेलोसिटी कब है जब विस्कस फोर्स हमने नहीं कंसीडर किया है, और विस्कस फोर्स होगा तो इसकी वेलोसिटी इससे कम ही मिलेगी, कम मिलेगी तो ये वाला विस्कस फोर्स की वैल्यू इससे थोड़ी कम मिलेगी, इसकी वजह से ये वाला जो वैल्यू है ये इससे ग्रेटर आएगा, इसलिए डी वाला ऑप्शन इनकरेक्ट है। तो आंसर अपना फर्स्ट ए और बी हो जाएंगे। नेक्स्ट सेवेंथ, सेवेंथ में एक पॉजिटिवली आयनाइज्ड एटम है, मास नंबर दे रखा है ए एम, एक्सेलरेट कर रखा है किसी पोटेंशियल डिफरेंस से, और एक रेक्टेंगुलर रीजन में एंटर कर रहा है, विड्थ जी डी है और मैग्नेटिक फील्ड जेड एक्सिस के अलोंग है, बाहर की ओर बता रखा है। और, और फाइनली जो आयन है वो डिटेक्ट किया डिस्टेंस एक्स पर, ये यहाँ पर डिटेक्टर दे रखा है, इस पर डिटेक्ट हुआ क्योंकि यहाँ से जैसे एंटर किया मैग्नेटिक फील्ड में वी क्रॉस बी की वजह से डाउनवर्ड फोर्स लगा और ये ऐसे घूमते हुए यहाँ पे निकल गया, इसके अंदर डिटेक्ट हुआ इससे। तो इसमें x की वैल्यू क्या बोल सकते हैं, ये जिस सर्कुलर पाथ में घूम रहा है उसका डायमीटर हो गया टू आर के बराबर, ये वैल्यू हो गई। तो x की वैल्यू हम बोल सकते हैं two R, two R, R की वैल्यू होती थी M V by Q B, और अगर इसको एक्सेलरेट करवा रहे हैं तो एम वी की वैल्यू हो जाएगी root two M charge into potential, जिससे एक्सेलरेट करवाया बाई क्यू बी। ये एक्स की वैल्यू है। फिर दूसरा यहां पर जब ये इसमें एंटर कर रहा है तो इस डब्ल्यू की वैल्यू ग्रेटर होनी चाहिए इसकी रेडियस से, चाहे ये सर्कुलर पाथ हो, कोई सा भी सर्कुलर पाथ हो, इसकी वैल्यू रेडियस से ग्रेटर होनी चाहिए। लिमिटिंग कंडीशन में जस्ट इक्वल बोल सकते हैं। तो ऑप्शंस क्या क्या है, वैल्यू एक्स की H प्लस आयन के लिए, तो एक्स की वैल्यू यहां से कैलकुलेट की, पोटेंशियल की वैल्यू दे रखी है, मास हाइड्रोजन का दे रखा है प्रोटॉन, फिर चार्ज प्रोटॉन पे दे रखा है, मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है पॉइंट वन टेस्ला के बराबर। तो इससे जब हम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं इसमें फर्स्ट में, तो ये वैल्यू लगभग फोर सेंटीमीटर के बराबर आ जाती है। फिर सेकंड, सेकंड ऑप्शन में बोल रखा है कि जब एटॉमिक नंबर 144 है तो एटॉमिक नंबर 144 के करस्पॉन्डिंग इसका 12 टाइम्स हो गया रूट 144, तो 48 आ जाता है। फिर थर्ड ऑप्शन में बोल रखा है कि 1 टू 196 में मैक्सिमम हाइट जो मिलेगी मैं मिनिमम हाइट x1 और x नॉट उनके बीच में, तो x नॉट मतलब ये जो मिनिमम डिस्टेंस है वो, अब मिनिमम डिस्टेंस हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग आएगी, मैक्सिमम डिस्टेंस 196 के करस्पॉन्डिंग आएगी। तो यहाँ पर हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग और 196 के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यूज कैलकुलेट की। ये हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग x है, ये 196 के करस्पॉन्डिंग 14 टाइम्स इसका रूट, तो ये 52 आता है जो ऑप्शन में नहीं है। फिर फोर्थ ऑप्शन बोल रखा है कि मिनिमम विड्थ डी इस रीजन की 196 के लिए 56 होनी चाहिए, मतलब इस रीजन की बात कर रहे हैं, W की वैल्यू R से ज़्यादा होनी चाहिए और R की वैल्यू इसके अंदर आई थी इसकी हाफ, क्योंकि ये अपन ने 2x कैलकुलेट किया है, तो ये वैल्यू है 28, तो W की वैल्यू मिनिमम 28 होनी चाहिए, तो डी ऑप्शन भी अपना इनकरेक्ट है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A और B। Next question number 8, section 3 में 6 नॉन नेगेटिव इंटीजर वैल्यूज है, उसमें करेक्ट पे प्लस फोर, नॉन और नेगेटिव मार्किंग है नहीं। एट्थ में एक कोन का डायमेंशन मेजर किया हुआ है एक स्केल से, लीस्ट काउंट 2 mm है, डायमीटर जो था बेस का और हाइट दोनों ही 20 सेंटीमीटर मेजर की हुई है, तो मैक्सिमम परसेंटेज एरर वॉल्यूम में कितना होगा। तो वॉल्यूम कैलकुलेट करना है कोन का one by three pi r square, r को डायमीटर के टर्म में लिख दो, r square h. Percentage error calculate करनी है तो delta V by V twice of delta D by D plus delta H by H हो जाएगा। परसेंटेज के लिए इंटू हंड्रेड कर देंगे। ये डायमीटर में एरर जिस इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया है उसके लिए काउंट के बराबर, तो two into two into ten power minus three divide by D, ये है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो twenty into ten power minus two. Same इसके लिए भी कैलकुलेशन है तो इसलिए थ्री टाइम्स कर दो इसको, परसेंटेज चाहिए इंटू हंड्रेड कर देंगे, तो ये वैल्यू अपने थ्री के अराउंड वैल्यू आ जाएगी, तो थ्री परसेंट के अराउंड ये एरर इसके अंदर है, वही कैलकुलेशन है यहाँ पे। थर्ड आंसर इसका, थ्री आंसर इसका। नाइन्थ क्वेश्चन, एक बॉल को थ्रो किया एक लोकेशन जीरो कॉमा जीरो से हॉरिजॉन्टल प्लेग्राउंड में, इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट से एट एंगल थीटा नॉट। तो क्या बोल रखा है कि एक बॉल को थ्रो कर दिया यहां पर थीटा नॉट एंगल पे वी नॉट वेलोसिटी से ओरिजिन से। बॉल एक स्टोन से हिट हो रही है, स्टोन को थ्रो किया था सेम टाइम पर, लोकेशन थी उसकी एल नॉट कॉमा जीरो पे, और स्टोन थ्रो किया था 180 माइनस थीटा वन पे, एक्स एक्सिस से पॉजिटिव से 180 माइनस थीटा वन, तो इधर से लिख लेता हूं मैं थीटा वन एंगल पे, इधर की ओर थ्रो किया किसी वेलोसिटी से। अब सुटेबल इनिशियल वेलोसिटी कुछ वी कंसीडर कर ली, फिक्स वी नॉट के लिए जब थीटा नॉट और थीटा वन 45 45 है, ये दोनों एंगल 45 है, तो उस टाइम पर इसको हिट करने में टाइम लग रहा है टी वन, और दूसरी बार जब ये एंगल 60 और 30 है उस टाइम पर टाइम लग रहा है टी टू। तो देखो फर्स्ट कंडीशन में जब आप ट्राइंगल को देख रहे हैं तो ये 45 45 था, तो ये 90 डिग्री हुआ, एल डिस्टेंस है, कोलाइड होने के लिए यहीं पहुंचना पड़ेगा, तो इसकी वेलोसिटी वी नॉट है, ये एल डिस्टेंस है 90 डिग्री है, तो ये लेंथ हो गई एल कॉस 45, तो टी वन टाइम जो लगेगा इसको यहां से यहां तक पहुंचने में distance L by root two और वेलोसिटी वी नॉट, ये टी वन टाइम लगा। दूसरी बार इसमें क्या बोल दिया, ये एंगल 60 डिग्री है, ये 30 है, तो इस बार भी ये 90 डिग्री आ गया, ये लेंथ एल है, तो ये डिस्टेंस हो गई एल कॉस 60, इस तरह वी नॉट वेलोसिटी से चलना है इसको, ठीक। इस बार टाइम लगा T two equals to L cos 60 means by two, और वेलोसिटी फिक्स है, वी नॉट वेलोसिटी है वही, तो यहां से T one by T two का वैल्यू जो आ जाएगा T one by T two, two by root two, root two आ जाएगा, उसका स्क्वायर पूछा हुआ है तो स्क्वायर आंसर आ जाएगा 2। तो यही है, यहां पर टाइम जो लगा इसको L cos theta by V naught लगा, तो रेशियो एंगल के रेशियो में आ गया cos 45 by cos 60।
क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं अपन। A charge is kept at a central point P of cylindrical region. The two edges subtend a half angle theta, uh, at P on the figure. When theta is 30 degree, then the electric flux through the curved surface of the cylinder is phi. If theta is 60 degree, then the electric flux through the curved surface becomes phi by root n, where the value of n is. N की वैल्यू पूछी हमसे यहाँ। काफी सिंपल क्वेश्चन है। पहली बात तो ये है कि अगर चार्ज यहाँ रखें अपन तो इस पूरे सिलेंडर से पास होने वाला फ्लक्स कितना आएगा, Q by epsilon naught, right. लेकिन हमसे खाली इस कर्व सरफेस से पूछा फ्लक्स। अब कर्व सरफेस से फ्लक्स कैलकुलेट करना है तो मुझे ये वाला जो फ्लक्स होगा इसमें से पास होने वाला फ्लक्स और एक नीचे वाली जो सर्कुलर सरफेस से पास होने वाला फ्लक्स उसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो वो फ्लक्स कितना आएगा, माइनस टू टाइम्स ऑफ एक सिंगल सरफेस से पास होने वाला flux which is Q by two epsilon naught one minus cos theta. काफी फेमस फॉर्मूला भी है। यहाँ से इसको सॉल्व कर लें, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट एक पार्ट कट जाएगा, Q by epsilon naught cos theta. ये फ्लक्स पास होगा किससे, इस सर्कुलर सॉरी कर्व सरफेस से पास होने वाला फ्लक्स है ये। तो पहले थीटा थर्टी रख देंगे अपन और उसको फाइव के बराबर कर देंगे एंड देन फिर सिक्सटी रख देंगे हम। सो थीटा अगर थर्टी रखें तो Q by epsilon naught cos thirty is root three by two, ये फ्लक्स फाइव के इक्वल है और ये फाइव के इक्वल है, राइट। और जो सिक्सटी रखें अगर अपन, Q by epsilon naught one by two, ये फाइव बाय रूट एन के इक्वल है। Clear, five by root n. So five की वैल्यू यहां से इसमें प्लेस कर दीजिए, इसमें प्लेस करेंगे तो Q by epsilon naught root three by two. So Q by epsilon naught two, Q by epsilon naught two cancel out हो गया, root n equals to root three, that means n equals to three. काफी सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
यहाँ टू इक्विलेटरल प्रिज्म दे रखे हैं P1 and P2, ठीक है। तो एंगल 60 60 हो जाएंगे सारे के सारे। हमसे ये पूछा हुआ है कि एंगल थीटा की वैल्यू बताइए क्या होगी अगर P2 से जो लाइट रे है वो मिनिमम डेविएशन के साथ पास हो रही है। तो हम इस क्वेश्चन को उल्टा सोल्व करते हैं और इसका P2 का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें गिवन है रूट थ्री और P1 का गिवन है root three by root two. Okay, so P2 की अगर हम बात करें तो लाइट रे जो इस पे इंसिडेंट होगी P2 पर, इसका डायग्राम मैं यहाँ बनाऊं, लाइट रे P2 पर जब इंसिडेंट होगी इस तरीके से इंसिडेंट होगी ये, ठीक है। So this angle is 60 degree. So R1 और R2 दोनों इक्वल होंगे यहाँ, तो R1 equals to R2 and which is 60 by 2, मतलब बोले तो 30 डिग्री। सो ये 30 डिग्री एंगल है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस इस प्रिज्म के लिए आ जाएगा अपने पास आई, ठीक है। तो आई की वैल्यू यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं अपन, स्नेल्स लॉ लगाएं तो sine I is equal to mu की वैल्यू यहाँ रूट थ्री है and sine thirty, sine thirty is one by two, so root three by two means I equals to अपने पास आ गया 60 डिग्री। सो इस प्रिज्म पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो 60 डिग्री। तो यहां से अगर हम देखें तो यहां पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया मैंने, राइट, और इस पर ये लाइट रे यूं जा रही है। So this angle is 60 degree. अगर ये 60 है तो यहाँ पर भी ये वाला एंगल 60 आएगा, इस, इस, इस प्रिज्म से एंगल ऑफ कन्वर्जेंस 60 आएगा। अब ये 60 है तो इसके लिए हमें यहाँ पर जो R2 आएगा, ये वाला एंगल जो आएगा इस, इस, इस लाइट के लिए R2 जो आएगा, इस R2 को अपन कैलकुलेट कर सकते हैं इस प्रिज्म के लिए स्नेल्स लॉ लगा करके। तो यहाँ पर अगर स्नेल्स लॉ लगाऊं तो यहाँ वैल्यू कितनी आएगी, म्यू यहाँ पर रूट थ्री बाई टू है, root three by root two, sine R two equals to, बाहर जब आएगा तो साइन ई, ई की वैल्यू 60 है तो sine 60 is root three by two, okay, root three by two. So root three से रूट थ्री कैंसिल आउट हो गया, तो sine R two equals to one by root two, which means R two equals to आ गया अपने पास 45 डिग्री। तो यहाँ पर जो एंगल है, एंगल ऑफ इंसिडेंस इस सरफेस के लिए जो आएगा वो 45 डिग्री आ गया। ये वाला एंगल भी 60 डिग्री अपने पास P1 का, तो R1 plus R two equals to 60, then R1 की वैल्यू यहाँ पर अपने पास कितनी आ जाएगी, 60 माइनस 45 बोले तो 15 डिग्री। सो इस लाइट रे के लिए ये जो एंगल आएगा R1, R1 की वैल्यू 15 डिग्री है, तो यहाँ पे स्नेल्स लॉ अगेन लगा देंगे हम, स्नेल्स लॉ लगाएं तो sine theta equals to root three by two sine, और ये फिफ्टीन, फिफ्टीन होता है पाई बाई ट्वेल्व। अगर हम कंपैरिजन करें इसका इस इक्वेशन के साथ तो साफ साफ नजर आ रहा है बीटा इक्वल्स टू 12। ओके, सो इसका करेक्ट आंसर इज 12। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। यहाँ इस क्वेश्चन में हमें एक शेल दे रखा है, ठीक है, इस शेल पे चार्ज क्यू गिवन है, क्यू इज, uh, 10 नैनोकूलम।
और एक लाइन चार्ज दे रखा है। लाइन चार्ज के लिए लाइन चार्ज डेंसिटी जो है वो भी गिवन हमें 5 नैनोकूलम पर मीटर, सो लैम्डा भी हमें गिवन है यहाँ, ठीक है। और हमें इस पूरी असेंबली के लिए पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना है पी और आर के बीच में, राइट। तो पोटेंशियल इज स्केलर क्वांटिटी, तो हम इंडिविजुअली जो है इन दोनों का पोटेंशियल निकाल करके एंड देन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। जैसे सबसे पहले अगर मैं बात करूं लाइन चार्ज के लिए, लाइन चार्ज के लिए इस इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो लाइन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितना आता है, two K lambda by R, electric field due to line charge. So ये इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, तो dV equals to minus V dot dr के कॉन्सेप्ट से अपन है ना इसको इंटीग्रेट कर लेंगे, ठीक है। और dV में मैं एक काम करूंगा, हाई वाले में से लो वाले को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। सो dV यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा अपने पास, ध्यान रखना dV मतलब दिस माइनस दिस अपन चलेंगे, इंटीग्रेट करेंगे तब, तो इसको इंटीग्रेट कर देंगे हम। R1 की वैल्यू 0.5 से मतलब 1/2 से 2 के लिए चलेंगे यहाँ इस पॉइंट के लिए, और इस पोटेंशियल को मैं VP डैश लिख देता हूँ, ये VQ डैश आ गया, right, VP sorry VR dash, VR dash. तो इंटीग्रेट करेंगे अपन, सॉरी ये VP डैश है, ये VR डैश है, तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी VP dash minus VR dash is equal, otherwise यहाँ माइनस आएगा ना, तो इसको मैंने माइनस को ऑलरेडी कंपनसेट कर लिया है यहाँ पर, तो two K by lambda, two K lambda by R, तो एल एन आर आ जाएगा और ये एल एन फोर हो जाएगा। तो ये पोटेंशियल डिफरेंस आया ड्यू टू लाइन चार्ज। अब शेल की बात करें, शेल के अंदर जो पोटेंशियल होता है सेम पोटेंशियल बाहर होता है सरफेस पर, मतलब तो वीपी शेल के कारण मैं वीपी डबल डैश लिख देता हूँ और वी आर डबल डैश, ये आ जाएगी वैल्यू अपने पास के क्यू। तो पी पर जो पोटेंशियल होगा वही सेम शेल के सरफेस पे होगा, रेडियस कितनी वन माइनस आर पे चले तो के क्यू बाय ये टू आ गया। सो इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो VP dash plus VP double dash वो वीपी आ जाएगा, एंड सिमिलरली ये दोनों भी ऐड हो जाएंगे। So VP minus V R is equal to, इन दोनों को हमें ऐड करना होगा, और जब इन दोनों को ऐड करेंगे अपन इन दोनों क्वांटिटीज को, तो हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी 171, ओके, 171 वोल्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। एक स्फेरिकल सोप बबल दे रखा है हमें, किसी चैम्बर के अंदर है और उस चैम्बर के अंदर गैस है जिसका प्रेशर दे रखा है अपन को टेन टू पावर फाइव पास्कल, मतलब पी नोट के बराबर है। ये सोप बबल है, यहाँ प्रेशर पी नोट है, और इस सोप बबल पर सरफेस टेंशन के कारण एक्सेस प्रेशर भी होगा अंदर, तो अंदर वाला जो प्रेशर है वो आ जाएगा P naught, excess pressure let से पी है, डेल्टा पी है, तो P naught plus delta P. इसके अंदर गैस ट्रैप्ड है बबल के अंदर। अब क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अगर हम बाहर वाले प्रेशर को रिड्यूस कर दें, eight P naught by twenty seven कर दें, तो एक्सेस प्रेशर भी चेंज हो जाता है। तो अब पूछा है कि एक्सेस प्रेशर कितना होगा, और ध्यान रखना कि टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो इसके अंदर जो गैस है उसका टेम्परेचर कांस्टेंट, इसका मतलब पी वन वी वन बराबर P two V two. Okay, so अभी जो प्रेशर है वो P naught plus delta P है, P naught plus delta P, volume आएगा अभी इसका, मान लीजिए रेडियस इसकी आर है तो four by three pi R cube, correct. उसके बाद जब आप प्रेशर, बाहर वाला प्रेशर चेंज कर दिया, एट पी नोट by twenty seven, excess pressure भी चेंज हो जाएगा डेल्टा पी डैश, और रेडियस भी चेंज होगी four by three pi r dash cube. Okay, तो four by three pi r dash cube, तो four by three pi four by three pi cancel out हो गया यहाँ पर। अब हमें डेल्टा पी डैश और आर में रिलेशन चाहिए, तो देखो, अ, सरफेस टेंशन, अ, के कारण जो एक्सेस प्रेशर आता है हमारे पास वो हम जानते हैं फोर टी बाय आर के इक्वल होता है। So four T by R is delta P, right. So four T is delta P into R, इस आर को इधर ले जाए अपन, तो फोर टी तो फिक्स ही रहेगा, तो delta P R equals to delta P dash R dash, radius change हो जाएगी, तो delta P dash R dash equals to delta P into R. अब यहाँ हमारे पास वेरिएबल, हमें डेल्टा पी डैश कैलकुलेट करना था, आर डैश की वैल्यू यहाँ से हमारे पास आ गई delta P upon delta P dash into में आर, ये वाली वैल्यू मैं यहाँ पुट कर दूंगा, इसमें प्लेस कर दूंगा, ठीक है। बाकी थोड़ा सा इसको बाइनोमियल एक्सपेंशन सेटल करना है हमको। सेटल जब हम करेंगे तो हम लास्ट में फाइनली इस रिजल्ट तक पहुंचेंगे, ठीक है। अगेन, अ, इसमें भी यही है कि डेल्टा पी डैश जो है वो पी नोट के कंपेरेटिवली काफी लेस है, तो इस वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को हम यहाँ पर इग्नोर कर देंगे। तो डेल्टा पी डैश की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली जो है टू थर्ड ऑफ डेल्टा पी आएगा, एंड ये डेल्टा पी की वैल्यू 144 पास्कल है, इसकी वैल्यू रखेंगे तो 96 पास्कल हमारे पास आंसर आ जाएगा। सो आंसर इज 96, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ पे चलते हैं अपन। वाईडीसी बेस्ड क्वेश्चन है ये। तो दो स्लिट दे रखी है हमें, ठीक है, और दोनों स्लिट के बीच जो सेपरेशन जो है वो सेपरेशन टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है, और सेपरेशन हमें गिवन है 0.8 प्लस 0.04 sine omega t millimetre, where omega is 0.08 radian per second, ठीक है। और इस पर जो लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं अपन उसकी वेवलेंथ 6000 एंगस्ट्रॉम है, और जीरोथ जो है ऑर्डर वो मैक्सिमा यहाँ बनेगा। अब हमसे पूछा है कि जो एट्थ ऑर्डर मैक्सिमा है, फर्स्ट क्वेश्चन पे चले, या eighth bright fringe above the point O oscillates with the time between two extreme positions, the separation between these two extreme positions in the micrometer is. तो जो चूंकि ये दोनों के दोनों जो है ये स्लिट यूं ऐसे ऑसिलेट होंगी, ऑसिलेट होंगी तो उस केस में जो एट्थ मैक्सिमा है उसकी लोकेशन भी चेंज होगी अप एंड डाउन, तो वो जो एक्सट्रीम पोजीशन होगी उनकी, उनके बीच का गैप कितना आएगा। सो एट्थ पोजीशन के लिए y कितना आएगा, 8 lambda d by small d. अब स्मॉल डी इस वे से चेंज हो रहा है, ठीक है। सो y अगर मैं बात करूं, y की भी दो वैल्यूज आएंगी, एक बार एक बार आप d की वैल्यू मिनिमम रखोगे, एक बार d की वैल्यू मैक्सिमम रखोगे, तो d मिनिमम होगा तो y मैक्स होगा, ठीक है। उसको y डैश लिख दो आप चाहो तो, y dash equals to 8 lambda d by small d. Small d यहाँ पर कितना आएगा, 0.8 माइनस 0.04 माइनस 0.04, ओके, क्योंकि ये, उम, लेस होगा ना, तो तभी तो उस केस में मैक्सिमम आएगा ये। और एक वाले केस में अपन 8 लैम्डा डी इसको प्लस कर देंगे, प्लस क्यों, ताकि वाई मिनिमम आए अपने पास। तो ये एट्थ मैक्सिमा की दो लोकेशन आ गई, उनके बीच का जो डिफरेंस है मतलब y dash minus y double dash, मतलब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना होगा अपन को। तो ये तो हो गया 0.76, या आगे 0.84, तो इसको वैल्यू प्लेस करेंगे अपन, सिंप्लीफाई करेंगे थोड़ा, सिंप्लीफाई करने के बाद वैल्यू आएगी zero six zero one point five micrometer. थोड़ी कैलकुलेशन जरूर है इसके अंदर, बाकी कॉन्सेप्चुअली टफ नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है ये। 601.50 माइक्रोमीटर। नेक्स्ट पे चलते हैं, the maximum speed in micrometer per second at which the eighth bright fringe will move is. अब जब ये ऑसिलेट होंगे दोनों स्लिट्स तो उसके कारण एट्थ जो फ्रिंज है वो भी ऑसिलेट होगा, वो ऑसिलेट होगा, उसकी मैक्सिमम स्पीड पूछी है। सो वाई की वैल्यू लोकेशन जो है एट्थ ब्राइट फ्रिंज की लोकेशन क्या आएगी, 8 lambda d by small d, और स्मॉल डी की वैल्यू कितनी थी, 0.8 प्लस 0.04 साइन ओमेगा टी, ये फंक्शन बन रहा था अपना, ठीक है। तो इसको फिर, फिर फर्दर सॉल्व, अच्छा इसमें मिलीमीटर में तो, अ, मीटर में कन्वर्ट करना है, माइक्रोमीटर में आंसर देना है अपन को इसकी, ठीक है। तो यूनिट कन्वर्जन आसानी से हो जाएगा। हमें इसकी स्पीड कैलकुलेट करनी है तो डी वाई बाई डी टी मुझे सॉल्व करना पड़ेगा। डी वाई बाई डी टी अगर सॉल्व करें तो 8 लैम्डा डी ये तो कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशिएशन होगा तो 0.8 प्लस 0.04 साइन ओमेगा टी होल स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, एंड देन फर्दर इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो कितना आएगा 0.04 माइनस में मोड ले लेंगे अपन और ओमेगा बाहर आ गया और कोस ओमेगा टी आ जाएगा। बाकी ये जो क्वांटिटी है ना ये काफी इससे लेस है, तो मैं ना अप्रोक्सीमेटली अगर अपन को डी वाई बाई डी टी की मैक्स वैल्यू चाहिए, क्योंकि स्पीड मैक्सिमम चाहिए अपन को, स्पीड मैक्सिमम स्पीड चाहिए अपन को, तो उसके लिए मैं यहाँ पर ओमेगा टी की वैल्यू जीरो रख दूँ, मतलब टी बराबर जीरो पे अपन बात करेंगे तो कोस ओमेगा टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 हो जाएगी, ये यहाँ पर जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू ऑलमोस्ट कितनी आई, एट, एट लैम्डा डी इंटू में 0.04 इंटू में ओमेगा अपॉन में यहाँ पर आ जाएगा अपने पास 0.8 का होल स्क्वायर। इसको जब अपन सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आता है 24 माइक्रोमीटर पर सेकेंड। ओके, सो ऑलमोस्ट जो है आंसर 24 माइक्रोमीटर पर सेकेंड के अराउंड रहेगा। बाकी जो आईआईटी है वो शायद मेरे हिसाब से इसमें रेंज देगा कुछ ना कुछ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ में हमें दे रखा है कि दो ऑब्जेक्ट हैं, दो स्फीयर हैं छोटे छोटे, इनका मास सेम है एम एम, एक और स्फीयर है थर्ड, इसका मास भी एम है, इन दोनों को स्प्रिंग से हमने कनेक्ट कर रखा है। और जो अभी जो मीन पोजीशन या कह दो कि सेंटर ऑफ मास जो उसकी लोकेशन एक्स नोट है, और ये दोनों जो ऑब्जेक्ट हैं वो ऑसिलेट होंगे ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी के साथ, ये ऑसिलेट होंगे, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा दे रखी है और एम्पलीट्यूड भी ए गिवन है। सो, किसी टाइम पर अभी अगर देखा जाए तो इनकी लोकेशन दे रखी है अपन को कि इनकी जो पोजीशन है वो किस वे से चेंज होती है। देखिए जरा, जैसे अगर हम ऑब्जेक्ट 1 की बात करें तो ये आ रही है x naught plus d plus a sine omega t. इसका मतलब ये हुआ कि अगर सेंटर ऑफ मास है, स्प्रिंग अगर रिलैक्स स्टेट में है तो ये डी डिस्टेंस होगी, ये भी डी डिस्टेंस होगी।
और यहाँ से ये ए एम्पलीट्यूड के साथ इधर भी जाएगा और इधर भी जाएगा, करेक्ट। तो अभी अगर देखा जाए तो definitely x naught plus D तो ऑलरेडी है ही है, प्लस में ए साइन ओमेगा टी, मतलब टी बढ़ाएंगे तो वैसे वैसे शुरुआत में अगर अपन बात करें तो ए साइन ओमेगा टी की वैल्यू पॉजिटिव आएगी, इसका मतलब पार्टिकल जो है डेफिनेटली इधर जा रहा होगा टी बराबर जीरो पे। और इसमें देखें x naught minus D, x naught minus D already है, माइनस ए साइन ओमेगा टी मतलब ये इधर की तरफ जाएगा। तो इस तरीके से ये ऑसिलेट हो रहा है अभी। तो टी बराबर जीरो पर ये दोनों ब्लॉक जो है, दोनों जो ऑब्जेक्ट हैं वो यूं जा रहे हैं, ठीक है, यूं इस तरीके से ऑसिलेट हो गई है। और जो थर्ड नंबर जो ऑब्जेक्ट है वो यू नॉट स्पीड से आ रहा है, उसकी वेलोसिटी दे रही है ए ओमेगा बाई टू, ठीक है। अब देखते हैं question number one, if the collision occurs at t naught zero, the value of VCM upon A omega will be। ये कह रही है इससे कोलिजन करेगा टी नॉट मतलब टी बराबर जीरो टाइम पर, टी बराबर जीरो टाइम पर अगर अपन देखें तो इनकी location x naught plus D ये जीरो हो जाएगा और ये वाला भी जीरो हो जाएगा। तो अभी ये मीन पोजीशन पे ही है, मतलब ये वाला भी अपनी मीन पोजीशन पे है और ये वाला भी अपनी मीन पोजीशन पे है। मीन पोजीशन पे तो इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी और वेलोसिटी यहाँ पर इसकी कितनी आएगी, ओमेगा इंटू में ए, ये ओमेगा इंटू में इधर जाएगा, ये भी ओमेगा इंटू ए से इधर जा रहा होगा। लेकिन ये इसी सेम टाइम में कोलिजन करता है, मास सेम है इन दोनों का, मास सेम है और कोलिजन इलास्टिक है तो वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाएगी। इसकी वेलोसिटी यू नॉट है तो यू नॉट तो इसकी इसको मिल जाएगी और इसकी ओमेगा है तो इसकी वेलोसिटी ओमेगा ए इस डायरेक्शन में आ जाएगी। तो इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी अभी कितनी आई, ए ओमेगा बाई टू, जो कि इसकी वेलोसिटी थी वो इसको ट्रांसफर हो गई और इस इस वाले की वेलोसिटी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सेंटर मास की वेलोसिटी यहाँ पर कितनी आएगी, m into V one plus m into V two upon में m प्लस एम, मतलब वी सी एम अपने पास आ गया, एम से एम कट जाएगा, V one plus V two by two, V one is A omega by two and V two is A omega by two, value आ गई अपने पास three by four A omega VCM की वैल्यू, राइट। तो वीसीएम बाई ए ओमेगा कितना है अपने पास, ये आ जाएगा three by four, and three by four अपन से पूछा है, थ्री बाई फोर बोले तो पॉइंट सेवन फाइव, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा, if the collision occurs at t naught equals to pi by two omega, pi by two omega पर then the value of four B square by A square is, four B क्या है यहाँ पे, बी है न्यू एम्पलीट्यूड जब कोलिजन करेगा तो टाइम अपन को देगा pi by two omega, pi by two omega मतलब ओमेगा की value two pi by capital T, T by four, T by four time पर ये कोलिजन करेगा। अब टी बाई फोर टाइम होगा कौन सा, आइए जरा टी बाई फोर टाइम देखो, ये यूं ऑसिलेट हो रहा है, यूं जाएगा फिर यूं जाएगा फिर यूं आएगा, ऐसे सिमिलरली ये भी यूं जाएगा इधर जाएगा इधर जाएगा। तो T by four, T by four, T by four, T by four, जब टी बाई फोर टाइम होगा तो ये अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा और ये भी अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पे होगा, करेक्ट। आइए, तो टी बाई फोर टाइम पर दोनों अपनी एक्सट्रीम पोजीशन पे होंगे, इसका मतलब दोनों की वेलोसिटी जीरो होगी। जैसे ये वाला ब्लॉक है, गोला है एम मास का, ठीक है, और ये अभी एक्सटेंशन कितना इसमें स्प्रिंग में ए है, ठीक है, आ, ये तो एक्स नॉट वाली लोकेशन है, इसकी मीन पोजीशन ये वाली है, ये ए है, इसकी मीन पोजीशन ये वाली है और ये ए है। वेलोसिटी इसकी भी जीरो और इसकी भी जीरो अभी, करेक्ट। और ये भाई साहब इससे आगे कोलिजन करते हैं, कोलिजन करेंगे तो इसको वेलोसिटी ट्रांसफर करेंगे कितनी, क्योंकि वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाएगी। इसकी वेलोसिटी यहाँ पर कितनी आ जाएगी अपने पास, ए ओमेगा बाई टू। तो जैसे ही कोलिजन हुई इसके पास वेलोसिटी आ चुकी है अब ए ओमेगा बाई टू, लेकिन इसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो। इसका मतलब सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास है वो वेलोसिटी गेन करेगा। वीसीएम की बात करें, वीसीएम यहाँ पे कितना आएगा, वीसीएम आ जाएगा M one V one plus M two V two by two M, मतलब V one plus V two by two, V one plus V two by two करोगे तो कितनी वैल्यू आएगी, A omega by four, this plus this by two, तो A omega by four velocity of centre mass आ जाएगी। तो सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में अगर अपन देखें इस पूरी असेंबली को, उधर वाले पार्ट को, तो सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में देखें, सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में देखें तो सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी इधर की तरफ आएगी ए ओमेगा बाई फोर। क्यों? क्योंकि velocity of centre of mass is A omega by four, ठीक है। So velocity of this object minus centre of mass, velocity of centre of mass, तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, A omega by four. Similarly इस वाले गोले की वेलोसिटी अगर अपन फाइंड करेंगे सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में, तो सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी इस तरफ आ जाएगी A omega by four. Okay, again वही सेम चीज, velocity of this object with respect to centre of mass is velocity of this object with respect to ground minus velocity of centre of mass with respect to ground. तो जीरो में से मुझे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी सब्ट्रैक्ट करना होगा तो माइनस में ए ओमेगा बाई फोर आएगा, माइनस बोले तो इस तरफ आएगा। तो सेंटर ऑफ मास के रेस्पेक्ट में अभी अगर अपन देखें दोनों की वेलोसिटी आ चुकी है, और ये भी ध्यान रखना कि ये अभी ए डिस्टेंस पे था ऑलरेडी, मतलब स्प्रिंग में एक्सटेंशन इधर से भी एक्स है, इधर से भी, सॉरी ए है, इधर से भी ए है। अब हमसे पूछा है कि एम्पलीट्यूड कितना आएगा। ओके, अब अगर मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगाऊं यहाँ पर, तो यहाँ पर चाहो तो इसकी स्टडी कर सकते हो, चाहो तो इसकी स्टडी कर सकते हो, ये ऐसे ऑसिलेट होगा। तो अभी इसके पास काइनेटिक एनर्जी कितनी है इस वाले गोले पर, half M V square, V यहां पर कितना आएगा, ए ओमेगा बाय फोर का स्क्वायर, काइनेटिक एनर्जी आ गई। पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो कितना आएगा, हाफ के एक्स स्क्वायर, हाफ के, के क्या होता है, M omega square, omega angular frequency में कोई फर्क पड़ेगा नहीं, इनटू में x, x is A, so A square, potential energy आ गई, ठीक है। और जब ये एम्पलीट्यूड की बात करेंगे, जब ये मैक्सिमम कंप्रेशन होगा, तो मान लीजिए कंप्रेशन इस तरफ से इस वाले ऑब्जेक्ट की बात करें तो बी है, वही उसका एम्पलीट्यूड होगा, न्यू एम्पलीट्यूड, और काइनेटिक एनर्जी उस समय उसकी जीरो हो जाएगी। तो हाफ के बोले तो M omega square into B square. तो यहां से इसको half M omega square, half M omega square, half M omega square, ये कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ से, ये ए स्क्वायर बाय सिक्सटीन आ गया, प्लस में ए स्क्वायर बराबर आ जाएगा यहाँ पर बी स्क्वायर, राइट। तो ये सेवनटीन बाई सिक्सटीन आ गया अपने पास। सो वैल्यू अपने पास कितनी आ गई, seventeen A square by sixteen is equal to B square. हमसे पूछा है फोर बी स्क्वायर, तो फोर यहाँ पे फोर इंटू फोर कर दो सिक्सटीन को, तो वैल्यू आ गई फोर बी स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर इक्वल्स टू हमारे पास वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर, अ, सेवनटीन बाय फोर। सेवनटीन बाय फोर को जब अपन सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी फोर पॉइंट टू फाइव। इसका करेक्ट आंसर क्या है, फोर पॉइंट टू फाइव। ओके, तो ये था आपका, अ, पेपर टू। आई होप आपका पेपर अच्छा गया होगा, बाकी पेपर काफी आसान था। Thank you.
Hi students, myself Doctor Pawan Mishra from CLC Sikar. Uh, let's हम लोग IT Advanced 2024 का केमिस्ट्री का पेपर सेकंड को सॉल्व यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, जो 26 ऑफ मई को हुआ था। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा फिजिकल केमिस्ट्री में है, एटॉमिक स्ट्रक्चर हमारा टॉपिक है और वहां पर बोर कॉन्सेप्ट के काइनेटिक एनर्जी कॉन्सेप्ट से हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन आया हुआ है। दिया है according to Bohr model the highest kinetic energy is associated with the electron in. ये चार ऑप्शन है जहां पर हमें ये देखना है कि कहां पर इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी सबसे मैक्सिमम होगी। तो अगर हम लोग यहां पर देखें तो kinetic energy of the electron किसी भी बोर ऑर्बिट के अंदर हमारे पास जो होती है वो 13.6 Z square by N square Z by Z square upon N square eV per atom के टर्म्स में। तो यहाँ पर दिए गए ऑप्शंस के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी को इक्वेट करते हैं तो हमें साफ साफ दिख रहा है कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो हमारे पास तब दिख रही है जब इलेक्ट्रॉन हीलियम आयन में, हीलियम प्लस आयन में n is equal to 1 state को बिलोंग कर रहा है। तो हमारे पास जो यहाँ पर आंसर आ जाएगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, B. Okay, now moving towards the second question. In a metal deficient oxide sample MXY2O4, M and Y are the metals. The metals is present in plus 2 and plus 3. एक बड़ा ही जनरल क्वेश्चन है, हम लोगों को पता होता है जब हम लोग बात करते हैं मिक्स ऑक्साइड के बारे में, वहां पर एक मेटल है वो अपनी दो ऑक्सीडेशन स्टेट को यहाँ पर रिप्रेजेंटेट कर रहा है, प्लस टू एंड प्लस थ्री। Y की ऑक्सीडेशन स्टेट हमारे पास गिवन है, प्लस थ्री दे रखी है। If the fraction of M plus two ions present in M is one by three then the value of X will be calculated. Okay, now यहां पर हम लोग सिंपल से एक कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं कि अगर हम लोग ऑक्सीडेशन स्टेट को देख लें, combined oxidation state of the all elements present in the given oxide, let's take x is the fraction x by 3 हो गया हमारे पास m plus two का फ्रैक्शन और m plus three का फ्रैक्शन हो गया टू एक्स बाई थ्री। यहां पर अगर हम लोग बात करें तो x by three multiply by the oxidation state, यहां पर हमारे पास प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, यहां पर प्लस टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये अपोजिट हो गया है, ये यहां आना चाहिए और ये यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट को इक्वेट करके जीरो करेंगे, जहां पर हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी 0.75। नाउ टेक की ऑप्शन कौन सा बन रहा है, तो शायद हमारे ख्याल से ऑप्शन हमारा कौन सा बन रहा है बेटा, D option. Okay.
Myself Tarun Mittal, organic chemistry And, uh, today we will discuss the JEE 2024 question. L glucose हो डी ग्लूकोज हो बेटा एक ही बात होता है, और एच आई एक रिड्यूसिंग एजेंट है, और रिड्यूसिंग एजेंट क्या करता है अपने पास रिडक्शन। तो अगर अपने ये एल ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है, अगर इससे इसका रिडक्शन एच आई से करवाएंगे तो क्या बनेगा, एन हेक्सेन। और बेटा जब इसका एरोमेटाइजेशन कराया जाता है तो यहाँ पर अपने एक कैटलिस्ट यूज करते हैं सी आर टू ओ थ्री, है ना, और टेम्परेचर है 775 केल्विन, 10 टू 20 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। तो यहाँ पर एक एरोमेटिक कंपाउंड बन जाता है, इस रिएक्शन को एरोमेटाइजेशन बोलते हैं, बेंजीन बन-, बोलते हैं। और यहाँ पर जब इसका हेलोजिनेशन यूवी लाइट की प्रेजेंस में कराएंगे तो ये बॉन्ड इक्वली डिसोसिएट होते हैं, और इक्वली डिसोसिएट होंगे तो यहाँ पर रिएक्शन कौन सी होने वाली है, फ्री रेडिकल। और फ्री रेडिकल रिएक्शन होगी, क्लोरीन ऐड हो जाएंगे, और यहाँ पर अपने पास एक फेमस कंपाउंड, एक फेमस कंपाउंड जिसका, अ, जिसकी बात करें बेंजीन हेक्साक्लोराइड है, उसका फॉर्मेशन होता है। और इसको अपने जनरली बी एस सी बोल देते हैं या इसको अपने लिंडेन भी बोल सकते हैं ना। तो ये अपना आंसर है। और यहाँ पर जो अपने बात करें ऑप्शन की, तो यहाँ पर option wise.
Hello students, this is Vinay Dixit. मैं आपको 2024 का पेपर 2 का सोल्यूशन करा रहा हूं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है, the species formed on fluorination of phosphorus pentachloride in a polar organic solvent. अगर फ्लोरिनेशन कराओगे आप PCl5 का, PCl5 का अगर हम लोग फ्लोरिनेशन कराते हैं तो पहला क्या बनेगा, PCl4 प्लस, और PCl6 माइनस की जगह बन जाएगा PCl4 F2 माइनस। एक तो एक कंपाउंड ये बन सकता है, दूसरा क्या बन सकता है, PCl4 प्लस और PF6 माइनस बनेगा। तो बच्चों कौन सा ऑप्शन होगा, सेकंड ऑप्शन इसका होगा।
हाँ भाई, अब चलते हैं हम लोग मल्टीपल ऑप्शन में <clears throat> क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। In aqueous solution hydrazine is electrochemically oxidised by the oxygen. यहाँ पर हमारे पास हाइड्राजीन का ऑक्सीडेशन दिया है और उससे रिलेटेड हमारे पास कुछ ऑप्शंस गिवन है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हाइड्राजीन का जब ऑक्सीडेशन होता है, जहां पर हाइड्राजीन के अंदर जो नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट है that is minus two, and, uh, whenever the oxidation taken by oxygen gas means oxidation state इसका कितना है, 0। जब ये रिएक्शन अकर होगी तो हाइड्रोजन से जो नाइट्रोजन है वो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट की तरफ मूव करेगा और ऑक्सीजन जो है वो एच टू ओ में कन्वर्ट हो जाएगा। मींस ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट 0 से माइनस टू की तरफ जाएगा, जबकि हाइड्रोजन में प्रेजेंट नाइट्रोजन अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू से जीरो की तरफ जाएगा। It mean to say that ये कंफर्म हो गया कि जो नाइट्रोजन है उसका ऑक्सीडेशन टेक प्लेस कर रहा है और जो ऑक्सीजन है उसका रिडक्शन टेक प्लेस कर रहा है। <clears throat> नाउ अगर हम लोग इक्वेशन को देखें तो हाइड्रोजन एनोड पर OH निगेटिव के साथ में रिएक्ट करके नाइट्रोजन गैस को इवॉल्व कर रहा है। कैथोड पर हाइड्रा, जो कैथोड पर हमारे पास ऑक्सीजन है वो OH निगेटिव को प्रोड्यूस कर रहा है। नाउ अब हम लोग चलते हैं ऑप्शन की तरफ। अगर हम लोग यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट देखें तो फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है OH negative ions are react with the hydrogen at anode and form the nitrogen gas and water releasing four, four electron. Obvious सी बात है, that is the correct option. Now moving toward the second option, at the cathode N2H2 break in, uh, because, uh, the reaction will be already occurs at the anode, so अपन को इस ऑप्शन की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। अगर हम लोग सी ऑप्शन के बारे में बात करें, at the cathode the molecular oxygen will convert into OH negative, that is the correct statement. हम लोगों ने भी इक्वेशन में देखा था। तो आई थिंक, uh, हमारे पास जो ऑप्शन बनेगा वो कौन सा बन जाएगा, A and C. Multiple choice का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आएगा A and C.
Now we discuss next question of organic chemistry. यहाँ पर अपने लिंडलार्स कैटलिस्ट की बात करें तो लिंडलार्स कैटलिस्ट रिडक्शन करता है और एल्काइन से अपने को एल्कीन का फॉर्मेशन देता है, लेकिन SnCl2 cyanide को इमीन में कन्वर्ट करता है और इमीन का आगे रिडक्शन हो जाता है NaBH4 से। तो फर्स्ट ऑप्शन को यहाँ पर अपने नहीं कर सकते इससे इस तरीके से convert. Moving towards the next option, Lindlar's catalyst definitely alkyne को एल्कीन में कन्वर्ट करेगा। हाइड्रोलाइसिस करवाएंगे तो यहाँ पर H आ जाएगा, OH H बन जाएगा और यहाँ पर OH अपने पास रिलीज हो जाएगा, यहाँ पर भी हो जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है, SnCl2HCl दिया हुआ है जो इस साइनाइड को इमीन में कन्वर्ट करता है और अपने को पता है NaBH4 इमीन को आगे एमाइंस में रिड्यूस कर देता है, इसीलिए अपने बी ऑप्शन को भी सिलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि अपने को Q वाली साइड में एल्डिहाइड ही चाहिए। इसका मतलब आप SnCl2HCl के बाद में NaBH4 का यूज नहीं कर सकते हो। अब आए ऑप्शन नंबर सी में, तो NaBH4 डेफिनेटली ये क्या करता है, NaBH4 reduction only ketone का कर सकता है, तो NaBH4 रिडक्शन कर देगा। SnCl2 ये इमीन में कन्वर्ट कर देगा, यहाँ पर कोई इश्यू नहीं है। हाइड्रोलाइसिस करोगे एल्डिहाइड बन जाएगा और लिंडलार्स कैटलिस्ट है वो एल्काइन को एल्कीन में कन्वर्ट कर सकता है, तो इसका मतलब यहाँ पर थर्ड ऑप्शन राइट है। अब फोर्थ ऑप्शन की ओर जाएं तो फोर्थ ऑप्शन में अपने पास अगेन यहाँ पर क्या है भाई, लिंडलार्स कैटलिस्ट डेफिनेटली एल्काइन को एल्कीन में कन्वर्ट करेगा। NaBH4 की बात करें तो ये एल्डिहाइड कीटोन का रिडक्शन करता है और कर देगा, कोई इशू नहीं है। और यहाँ पर ये स्टीफन्स SnCl2HCl की बात करें, साइनाइड को इमीन में कन्वर्ट करेगा। अब हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो अपने को भी पता है साइनाइड किस में कन्वर्ट होता है, एल्डिहाइड में। इसका मतलब अपना जो थर्ड एंड फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट रहेगा यहाँ पर, तो third C and D will be the answer.
तो बच्चों देखिए, अब इसके बाद जब हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये दो तीन चार पांच क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो ओपन बुक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जिनमें खासकर परऑक्साइड लिंकेज, दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर होते हैं। ये क्वेश्चन वैसा ही है, the compounds having peroxide linkage. Peroxide linkage ये आपको पता है पायरो है। पायरो में क्या होता है, पायरो में SOS बॉन्ड होता है। और अगर H two S two O eight Marshall acid की बात करते हो तो मार्शल एसिड में क्या होगा, O सिंगल बॉन्ड O, जैसा यहां पे दिखाया गया, O सिंगल बॉन्ड O, दो बॉन्ड पेयर, दो लोन पेयर, और SO3H, SO3H, यानी इसमें परऑक्साइड लिंकेज होगा। फिर इसमें आते हैं, इसमें नहीं होगा। फिर ये H2SO5 है, कैरोज एसिड, फेमस एसिड है, इसमें भी परऑक्साइड लिंकेज होगा। देखिए O सिंगल बॉन्ड O, यहाँ पे OH होगा और यहाँ पे SO3H होगा। तो करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा बी और डी। ठीक है बच्चों।
अब हम लोग मूव करते हैं सेक्शन थर्ड की तरफ, जहां पर हमारे पास क्वेश्चन जो है वो एट्थ क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन जो है वो सरफेस केमिस्ट्री से रिलेटेड है और बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है, जहां पर हम लोग fraction of surface which covered by the absorbent हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पर है to form a complete monolayered acetic acid on the 1 gram of the charcoal 100 ml of 0.5 m acetic acid was used. Okay, the sum of the acetic acid remain <coughs> unabsorbed. To neutralize unabsorbed acid 40 ml of 1 m NaOH solution was, uh, was required. Each of the molecule of the acid is occupy P into 10 <coughs> P into 10 power something यहाँ पर मिसिंग है। Surface area of the charcoal, value of P को हमें कैलकुलेट करना है। ओके, <clears throat> बहुत सिंपल सा है। सबसे पहले जो हमने एसिटिक एसिड अनएब्जॉर्ब्ड यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो भाई एसिटिक एसिड वही अनएब्जॉर्ब्ड रहेगा जिसको हमारा NaOH न्यूट्रलाइज करेगा। So by the help of the data of NaOH we can calculate the unabsorbed acetic acid uh, number of moles. So यहाँ पर हमारे पास मोलैरिटी थी, वॉल्यूम था, यहाँ से हम लोगों ने निकाला तो ये हमारे पास क्या आ गया, अनएब्जॉर्ब्ड एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल्स के बारे में पता चल गया। ओके, नाउ अब हमारे एब्जॉर्ब कितने हुए, तो एब्जॉर्ब की वैल्यूएशन टोटल जो तो एरिया टोटल सर <clears throat> हमारे पास जो एसिटिक एसिड के मोल्स थे उससे अगर हम लोग अनएब्जॉर्ब को माइनस कर दें तो यहाँ पर हमारे पास क्या मिल जाएगा बेटा, नंबर ऑफ एब्जॉर्ब मॉलिक्यूल हमें यहाँ पर पता चल जाएंगे। Surface area occupied by one molecule, obvious सी बात है टोटल सरफेस एरिया हमारे पास गिवन था, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को डिवाइड किया, मल्टीप्लाई कर दिया किससे बेटा, अवोगाद्रो नंबर से, जिससे mole will be convert into number of molecule. Okay, तो इसको जब हम लोग डेटा को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो सरफेस एरिया एब्जॉर्ब आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, two five double zero into ten power minus twenty three metre square. जो यहाँ से हम लोग as per the question requirement P की वैल्यू हमें पूछी थी और पी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी two five double zero. Now moving towards another question. Okay, ये क्वेश्चन है a vessel, that is the question belonging to solution chapter, colligative property जो हम लोग पढ़ते हैं वहां पर हम लोगों से बिलोंग कर रहा है question. A vessel contain W two gram of the non volatile solute X dissolved in W1 gram of water. Vessel second हमारे पास दे रखी है जहां पर W, W2 gram of a non-volatile solute Y dissolved in Y1 gram of the water. Both vessels का जो टेम्परेचर और प्रेशर है उसको रिमेन सेम रखा हुआ है। The molar mass of X is 80% of Y. यहाँ पर रिलेशन दे रखा है कि जो मोलर मास ऑफ X है वो Y का 80% है। Okay, the van't Hoff factor of X is 1.2 times of van't Hoff factor of Y, the respective concentration. अब हमें elevation of boiling point of the solution vessel first का कंपेयर करना है वेसल सेकंड के साथ। ओके, नाउ अगर हम लोग देखें तो हम लोग फर्स्ट वेसल के लिए यहाँ पर इक्वेशन निकाल सकते हैं। कौन सी? एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट की हमारे पास सिंपल सी इक्वेशन होती है, del T B is equal to K B into I factor W one, जो हमारे पास सॉल्यूट का मास आएगा, ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगी। अगर हम लोग सेकंड इक्वेशन में बात करेंगे तो सेकंड इक्वेशन हमारे पास ये बन जाएगी, और अगर हम लोग फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन से डिवाइड कर दे तो यहाँ पर हमारे पास परसेंटेज चेंज हमें दिखाई दे जाएगा दोनों वेसल में, जो कि होगा 150। तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, 150% जो हमसे पूछा गया था। Okay, now moving toward the another question.
Now moving towards next question. एक इजी सा क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको एक डीएनए स्ट्रैंड दी हुई है which moves from five dash to three dash. यहाँ पर अपने को पता है एडेनिन हमेशा थाइमिन से दो हाइड्रोजन बॉन्ड से कनेक्ट रहता है और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन से तीन हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट रहता है। और एडेनिन थाइमिन बेस पेयर की एनर्जी अपने को मेंशन है वन किलो कैलोरी पर मोल, और ग्वानिन साइटोसिन जो बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वहां पर एनर्जी मेंशन है one point five kilo calorie per mole. यहाँ पर इसका कोई रिक्वायरमेंट नहीं था एडेनिन और यूरेसिल के रिगार्डिंग, तो ये ऐसी डाटा अपने को मेंशन था। तो अब एक बात बताइए, अपने अगर इन पेयर्स को काउंट कर ले, जैसे अपने को पता है यहाँ पर ए हमेशा टी से कनेक्ट होगा, जी हमेशा सी से कनेक्ट होगा, तो ऐसे अपने को पेयर काउंट करने थे। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर अपने बात करें टोटल एनर्जी निकालनी है बॉन्ड एनर्जी, तो एडेनिन थाइमिन की बॉन्ड एनर्जी जो अपने को मेंशन थी, और अपने को यहाँ पर ये पता होना चाहिए कि इनके बीच में कितने हाइड्रोजन बॉन्ड हुए थे, दो, तो वो भी अपने को मेंशन है, है ना। और ए डबल बॉन्ड टी वाले पेयर कितने थे काउंट करने थे स्ट्रैंड के अंदर, है ना। और अगर अपने बात करें बॉन्ड एनर्जी, ये बॉन्ड एनर्जी है ना, बॉन्ड एनर्जी की बात करें तो यहाँ पर ग्वानिन साइटोसिन की बात करें तो यहाँ पर तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, और यहाँ पर ये कितने पेयर थे उस स्ट्रैंड के अंदर वो अपने को काउंट करना था। तो अपने को यहाँ पर काउंट करेंगे तो अपने को पता चलेगा एडेनिन थाइमिन के सात पेयर थे और ग्वानिन साइटोसिन के सिक्स पेयर थे, और यहाँ पर एनर्जी अपने को मेंशन थी one kilo calorie and one point five kilo calorie. और यहाँ पर एडेनिन और थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन होते हैं, यहाँ पर तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। कैलकुलेट करेंगे तो 41 किलो कैलोरी आंसर होगा। एकदम एक इजी सा क्वेश्चन था।
Now moving to another question. एक सिंपल सा हमारे पास disintegration of radioactive element का हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन गिवन है, और एक सैंपल है जिसमें दो चीजें हमारे पास हैं, एक यूरेनियम आइसोटोप्स है जो कि हमारे पास पीबी के साथ में प्रेजेंट है।
जिसमें कि बोला है कि ये जो हमारा यूरेनियम है ये डिसइंटीग्रेट नहीं होता। When the age of the sample is P into 10 power 8 year, the ratio of the mass of P B zero, P B two zero six to that <clears throat> uranium 238 in the sample, यहाँ पर हमारे पास P की वैल्यू हमें बतानी है जो कि ये गिवन है। अगर हम लोग यहाँ पर देखें बेटा तो life of the sample let's suppose हमने कितना मान लिया T years, okay. Obviously बात है A naught is directly proportional to moles of um, uranium 238 and AT is the uh, directly proportional to uh, moles of uh, uranium 238. Okay. Now अगर हम लोग A naught by AT की वैल्यू निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? हमारे पास गिवन था कि जो मास रेशियो था वो वन इज टू सेवन के टर्म्स में था, तो ऑब्वियसली बात है यूरेनियम का जो मास आ जाएगा वो वन आ जाएगा, डिवाइडेड बाय नंबर उसका जो मोलर मास है उससे डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे पास A naught by AT की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा 9.1। अब सिंपल सा हमें पता है कि अगर हम लोग हाफ लाइफ पीरियड के लिए एक इक्वेशन को क्रिएट करें तो फर्स्ट ऑर्डर डिग्रेशन होता है रेडियो एक्टिव डिग्रेशन को, तो यहाँ पर पहली इक्वेशन हमारे पास मिल जाएगी K is equal to two point three zero three T N the half log of two. Okay, यहाँ पर टी एन द हाफ की वैल्यूएशन दे रखी है four point five into ten power nine. तो ये हमारे पास पहली इक्वेशन बन गई भाई कि K की ये हम लोग डिसइंटीग्रेशन की हाफ लाइफ <coughs> इक्वेशन निकाल लेते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पर दूसरी इक्वेशन पर्टिकुलर पॉइंट पर बात करें तो वहां पर हमारे पास ए नॉट बाई एटी की वैल्यू को अगर पुट करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाएगी K is equal to two point three zero three upon T, because T time हमने माना है उसके लिए सैंपल की लाइफ के लिए, दैट इज लॉग 9.1। अगर हम लोग दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर लें क्योंकि K की वैल्यू तो सेम रहेगी भाई, तो दोनों इक्वेशन को इक्वेट करोगे क्या आ जाएगा two point three zero three upon T log of nine point one बराबर two point three zero three four point five into ten power nine log two. तो यहां से आ जाएगा log nine point one is equal to two point zero point three zero one zero, log two की वैल्यू पुट करोगे into two upon four point five into ten power nine, log nine की वैल्यू को पुट करेंगे, टी की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास टी की वैल्यूएशन कितनी आ जाएगी forty two point seven into ten power eight year, क्योंकि वहां पर P into ten power eight year के टर्म्स में इक्वेशन हमारे पास दे रखी थी। तो यहां पर अगर हम लोग इसका नियरेस्ट इंटीजर काउंट करेंगे जो कि हमें इंस्ट्रक्शन में गिवन है दैट इज 143। ओके, सो हमारा यहां से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा।
तो बच्चों देखिए एक अनदर इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि हमेशा ही एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट रहा है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जिसमें सभी बच्चों को अच्छे से आता है। इसमें कह रहा है among these all complex total number of species with tetrahedral geometry. सबसे पहले लेते हैं C O C N four, four minus. इसका मतलब है यहां पे कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, जीरो है इसका मतलब ये होगा four S two three D seven, तो इसमें डी नाइन हो जाएंगे क्योंकि पेयरिंग होगी, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, डी नाइन हो गए, तो डी नाइन होने का मतलब है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन, तो ये कौन सी स्पीसीज हो गई, टेट्राहेड्रल एक हो गई।
ये टेट्राहेड्रल हो गई। अब देखिए दूसरी तरह रखिए CO, CO whole thrice NO, यहां पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस वन, माइनस वन तो डी टेन हो गया, डी टेन हो गया तो ये भी sp3 हाइब्रिडाइजेशन, sp3 हाइब्रिडाइजेशन का मतलब ये भी टेट्राहेड्रल स्पीसीज हो जाएगी। XeF4, XeF4 आपको पता है इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, sp3d2 हाइब्रिडाइजेशन, स्क्वायर प्लेनर हो जाएगा, स्क्वायर प्लेनर, इसका मतलब ये नहीं होगा। आगे बात करते हैं PdCl4, PdCl4 2 माइनस, आपको पता है पीडी का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? पीडी का कॉन्फ़िगरेशन जो होगा इसमें पेयरिंग, क्योंकि पीडी कौन सा है, 4D सीरीज का है। क्लोरीन वैसे तो कैसा है, वीक फील्ड लिगेंड है, मगर यहां पे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह से बिहेव करेगा, और जब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह से बिहेव करेगा तो पैलेडियम जो होगा वो यहां पे कितना हो जाएगा, D10, यानी यहां पे भी sp3 हाइब्रिडाइजेशन, ये भी टेट्राहेड्रल हो जाएगा आपका, है कि नहीं। अब इसके बाद देखिए ICl4 minus, ICl4 minus sp3d2 square planar, square planar, इसका मतलब ये नहीं होगा। CuCN का होल 4 ये हो जाएगा, क्योंकि यहां पे CuCN होल 4 है, 3 माइनस है, यहां पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन हो गई तो D10 हो गया, ये तो sp3 होगा ही होगा। तो कौन कौन से हो गए, एक हो गया, दो हो गए, तीन हो गया, PCl4 प्लस भी होगा, और इसके बाद ये चार हो गया, और P4 भी टेट्राहेड्रल डिस्क्रीट यूनिट है, है कि नहीं। तो ये इसका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, पांच। Five is the right answer integer basis पे। Okay,
Now moving towards next question. बेटा एक इजी क्वेश्चन था, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका मोलिकुलर फॉर्मूला इतना है, अपने को यहाँ से डीयू निकालनी चाहिए, फेरिक क्लोराइड टेस्ट दे रहा है, तो यहाँ से आप डीयू निकालते हो ना इस कंपाउंड की, तो एग्जैक्टली डीयू अपने पास 4 निकलती है, है ना, डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन। और इसका मतलब एक बेंजीनोइड कंपाउंड रहा होगा, है ना। और फेरिक क्लोराइड टेस्ट दे रहा है तो अपने को पता है फिनोल भी फेरिक क्लोराइड टेस्ट देता है, तो अपने को एक आइडिया हो गया कि यहाँ पर फिनोल के रिगार्डिंग कुछ रहा होगा। Does not have intramolecular H bonding, hydrogen bonding है वो अपने पास इंट्रामोलिकुलर नहीं होनी चाहिए, मतलब OH एक डिस्टेंस के साथ मेंटेन रहनी चाहिए। इसके बाद लिखा हुआ है जो कंपाउंड P है वो तीन इक्विवेलेंट अपने पास NH2OH है उनके साथ रिएक्शन करके ऑक्सिम बना रहा है। इट मीन्स कुछ कीटो और इनोल की रिगार्डिंग कुछ ना कुछ यहाँ पर क्वेश्चन में हिंट मेंशन है। फिर आगे यहाँ पर मेंशन है कि अगर अपने P का रिएक्शन मिथाइल आयोडाइड से कराते हैं in presence of KOH, it means यहाँ पर कोई कीटो इनोल आइसोमेरिज्म लाइक कुछ हुआ होगा, है ना। अगेन फिर से अच्छा, उसके बाद इसकी रिएक्शन करवा रहा है, ये आर एक मेजर प्रोडक्ट की फॉर्म में बन रहा है और आर की रिएक्शन मतलब यहाँ पर ग्रिग्नार्ड एजेंट से हो रही है और उसका हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो अपने को एक कंपाउंड एस मिल रहा है। यहाँ पर एस के अंदर जितने मिथाइल ग्रुप है वो अपने को कैलकुलेट करने थे। तो देखिएगा यहाँ पर क्या होगा। अब देखो सबसे पहली बात तो अपने डीयू निकाल ली थी, डीयू चार थी, तो यहाँ पर अपने पास ये इनोल बनता है ना, और यहाँ पर ये जो इसका कीटोफॉर्म है वो अपने ड्रॉ कर सकते हैं। किस तरीके से होता है, यहाँ पर जैसे ये दो हाइड्रोजन है, ये एक्टिव हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन मूव इस साइड में करेगा और डबल बॉन्ड अंदर आएगा, तो ये कीटो इनोल आइसोमेरिज्म चलती रहेगी। और क्वेश्चन में बोला था कि तीन इक्विवेलेंट NH2H use करने चाहिए, यहाँ पर क्या बनेगा, ये अपने पास ऑक्सिम बन जाएगा, ये भी बात सही है। अब उसके बाद अपने को क्वेश्चन में मेंशन है कि यहाँ पर अगर इसकी रिएक्शन मिथाइल आयोडाइड के साथ KOH के साथ कराते हैं तो एक बात सोचिए, CH3I हमेशा अपने को कौन सी रिएक्शन देने वाला है बेटा, N C, SN2 mechanism देने वाला है। और KOH क्यों दिया है, क्योंकि आप यहां से एसिडिक हाइड्रोजन को OH माइनस की हेल्प से रिलीज करें, एनायन बने और एनायन बनकर ये इसके बैक साइड में अटैक करके अपने को कौन सी मैकेनिज्म दे बेटा, SN2 मैकेनिज्म। तो यहाँ पर SN2 मैकेनिज्म कई बार होगी, नंबर ऑफ, अ, टाइम्स होगी, और यहाँ पर हर बार यहाँ पर CH3 कनेक्ट होता रहेगा, तो अपने पास एक ये कंपाउंड बन जाएगा। अब यहाँ पर इसकी कंपाउंड की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड एजेंट एक्सेस में दिया था, हाइड्रोलाइसिस भी कराना था। अब अपने जानते हैं कि यहाँ पर कार्बोनिल कंपाउंड जो मैकेनिज्म वाइज रिएक्शन देते हैं that is nucleophilic addition reaction. और बेटा अपने जानते हैं ग्रिग्नार्ड एजेंट में Mg पर प्लस डेल्टा चार्ज होता है, यहाँ पर कार्बन पे प्लस, सॉरी कार्बन पे माइनस डेल्टा चार्ज यहाँ पर रहने वाला है। तो जब यहाँ पर माइनस डेल्टा है, ये न्यूक्लियोफाइल बन के इधर अटैक करेगा और अटैक करके अपने को ये फाइनल प्रोडक्ट देगा। इस फाइनल प्रोडक्ट में अपने से पूछा गया था कि नंबर ऑफ मिथाइल ग्रुप कितने रहेंगे, इनको काउंट करेंगे तो अपने को पता चलेगा जो मिथाइल ग्रुप का नंबर था वो यहाँ पर 12 था। एक इजी क्वेश्चन था, आराम से SN2 और NAR की हेल्प से टोटोमेरिज्म एक कंसेप्ट लग रहा था, आराम से बना सकते थे। नाउ मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट, uh, अपना section. The next question is an organic compound, uh, P with molecular formula C9H18O2। सबसे पहली बात अपने को DU निकालना चाहिए। जब भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्वेश्चन आए वहां पर DU निकालना चाहिए, और इस कंपाउंड की ये DU है वो अपने पास कितनी आ रही है बेटा, 1। ये डीकलराइज करता है ब्रोमीन वाटर को, इट मींस वहां पर एल्कीन रही होगी, वो तो DU से पता चल रहा है ना अपने को, DU 1 है तो इट मींस वहां पर एल्कीन है। And show positive iodoform test, मतलब आयोडोफॉर्म टेस्ट भी दे रहे हैं। चलिए ठीक है, इट मींस वहां पर या तो अपने पास कौन सा ग्रुप रहा होगा CH3CHOH, या फिर वहां पर कौन से ग्रुप रहा होगा CH3C डबल बॉन्ड O, जैसा कि अपने हेलोफॉर्म रिएक्शन के अंदर पढ़ते हैं। फिर यहां पर दिया हुआ है P on ozonolysis followed by treatment of H2O2 gives, it means it is oxidative ozonolysis, जहां पर अपने को जो, अ, प्रोडक्ट मिल रहे हैं वो Q और R मिल रहे हैं, और Q और R compound again positive haloform test दे रहे हैं, इट मींस उसमें भी CH3CHOH ग्रुप या CH3CO ग्रुप रहा होगा।
लेकिन ये बोल रहे ओनली क्यू में पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट है, आर में आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं दे रहा, इट मींस वहां पर ये ग्रुप नहीं रहे होंगे। फिर बोल रहे क्यू और आर ऑक्सीडेशन कर, करवाते हैं जब पीसीसी से, यहाँ पर पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट अपने जानते हैं, पिरिडीन प्लस CrO3 है ना, प्लस HCl होता है। तो यहाँ पर जब पीसीसी से ऑक्सीडेशन कराएंगे तो एस और टी बनाएंगे, लेकिन हीटिंग भी करना है, इट मींस कोई हीटिंग वाले कंपाउंड्स नहीं होंगे लाइक बीटो कीटो, बीटा कीटो एसिड्स, है ना। और एस और टी जो बन रहे हैं वो भी आइडोफॉर्म टेस्ट दे रहे हैं। और एक हिंट बड़ा अच्छा दिया इस क्वेश्चन में कि यहां पर 500 मोल्स क्यू और 500 मोल्स आर, ये जो कंपाउंड है वो एक एसाइक्लिक कोपोलीमर बना रहे हैं बेटा। कोपोलीमर जानते हैं जिसमें डिफरेंट काइंड की मोनोमर यूनिट्स से अपने क्या बोलते हैं बेटा, कोपोलीमर। तो यहां पर देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहां पर पहली बात तो अपनों ने वो एल्कीन ड्रॉ करी, इसने बोला था कि ये हेलोफॉर्म टेस्ट दे रहा है, तो देख लीजिए C S three C H O H group है, डी यू वन है, तो यहां पर ओजोनोलाइसिस कराओगे तो यहां पर भी अपने डबल बॉन्ड ओ ड्रॉ करते हैं, यहां पर भी डबल बॉन्ड ओ ड्रॉ करते हैं। ये बोल रहा है decolourise bromine water, definitely iodoform test दे रहा है, यस हो रहा है। अब यहां पर बोला है कि C nine H eighteen O two ये कंपाउंड का फॉर्मूला था जहां से डी यू निकाली थी, इसका ओजोनोलाइसिस करते हैं तो अपने को ये कंपाउंड मिलेगा क्यू एंड आर। और इसने बोला था कि क्यू पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देता है जबकि आर है वो आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देता। बात सही है, आर आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं दे सकता क्योंकि इसमें C S three C H O H group नहीं है। फिर इसका पीसीसी से ऑक्सीडेशन कराया तो जो सी एच ओ एच ग्रुप है, यहां पर हाइड्रोजन होगा ना, वो ऑक्सीड रिलीज होगा और ऑक्सीडेशन हो जाएगा और यहाँ पर कीटोन बन जाएगा। तो यहाँ पर भी बीटा कीटो एसिड बन रहा है, यहाँ पर भी बीटा कीटो एसिड, डेफिनेटली ये बनना था। और एक बात बताइए, बीटा कीटो एसिड को हीट करते हैं तो एक साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनती है सिक्स मेंबर की, और सिक्स मेंबर की ट्रांजिशन स्टेट से वहां पर CO2 गैस रिलीज होती है। यहाँ पर ऐसे CO2 गैस यहाँ पर भी रिलीज हो जाएगी। और यहाँ पर जो फाइनली कंपाउंड SOT बनेंगे, SOT की बात करें तो दोनों पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? इनमें C S three C O group है, यहाँ पर भी अपने पास क्या है, C S three C O group. और यहाँ पर लिखा हुआ है कि नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम इस कंपाउंड में कितने होने वाले हैं, उसका सम बताना है था SOT में, तो वो अपने पास कितना रहेगा बेटा, दो, एक ऑक्सीजन ये रहा, एक ऑक्सीजन ये रहा। एक इजी क्वेश्चन था और साथ में इसने पॉलीमर की हिंट भी अपने को मेंशन की थी फॉर्मूले के साथ, तो अपने एक आइडिया लगा सकते थे। यहाँ पर PHBV जो एक बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है वो बना होगा। और PHBV की बात करें, अपने भी जानते हैं कि beta hydroxy butyric acid and beta hydroxy valeric acid से बनता है। तो एक इजी क्वेश्चन था, अगर आप पॉलीमर को थोड़ा बहुत पढ़कर गए हो तो आराम से क्वेश्चन हो सकता था। Now moving towards next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वही same phenomenon same data given था अपने को, और यहाँ पर ये पूछा गया था कि जो पॉलीमर बनेगा उसका मोलर मास अपने पास कितना रहेगा। तो अपन मैंने पहले ही बोल दिया था कि यहाँ पर जो अपने मोनोमर यूनिट है वो बीटा हाइड्रोक्सी, एक तो ब्यूटायरिक एसिड रहेगा और एक बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरिक एसिड रहेगा। अगर अपने पॉलीमर बनाते हैं तो बेटा डिहाइड्रेशन होगा, और इसने बोला था कि 500 मोल ले लें, मतलब इंडिविजुअल मोनोमर यूनिट के 500 मोल को अपने को यूटिलाइज करना है। इट मीन्स आप खुद से समझिए कि अपने डिहाइड्रेशन कर रहे हैं वो कितना टाइम होगा। 500 मोल बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड है, 500 मोल बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरिक एसिड है, इसका मतलब यहां पर अपने पास 499 moles of H2O will be released. तो देखिए अगर अपने बात करें यहां पर ये बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड है, बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरिक एसिड है, हीट करेंगे PHBV एक पॉलीमर बनेगा जो कि बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है। और अपने को पता है इसका मोलिकुलर वेट अगर अपने काउंट करेंगे कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन सबको तो C nine H fourteen O four बन रहा है। अब अपने को molecular weight of polymer find out करना था, तो बेटा मैंने मोनोमर यूनिट ये 500 मोल्स ली थी, है ना, ये भी कितनी यूनिट्स ली है 500 मोल्स। अब एक बात बताओ, यहां पर इसका मोलर मास आ रहा है 104, उसको मल्टीप्लाई कर दिया 500 से ताकि मोलर मेरे पास एटम इसका जो वेट है यूनिट का वो आ जाए। ऐसे ही यहां पर अपने पास इसका जो वेट बन रहा है वो 118 बन रहा है और इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया 500 मोल से। तो मैं बोला पानी कितने मॉलिक्यूल निकलेंगे, तो अपने को पता है पानी है वो 499 मोल निकलेंगे, क्योंकि टर्मिनल को आप निकाल नहीं सकते क्योंकि वो आगे पॉलीमर नहीं बना रहे हैं ना, तो अपने को चेन रिएक्शन को रोकना था। तो इट मीन्स 499 मोल्स है वो वाटर के रिलीज होंगे और वाटर का मोलर मास होता है 18। तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास टोटल मास जो पॉलीमर का है वो कितना रहेगा 102018 ग्राम। एक इजी क्वेश्चन था बेटा, अगर आप नॉर्मल कंसेप्ट को जानते हो तब भी कर सकते थे और ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी क्योंकि जो लास्ट क्वेश्चन था वो इसी से रिलेटेड था। ठीक है भाई।
देखिए बच्चों, अब ये लास्ट सेक्शन में आपका पैराग्राफ 2 है, इसमें क्या कह रहा है, when potassium iodide is added to aqueous solution of potassium ferrocyanide, potassium iodide Ki plus potassium ferricyanide K3FeCN6 होगा। इन दोनों की जब रिएक्शन होगी तो यहाँ पे आयोडाइड है, ये ऑक्सीडाइज्ड होगा, इसको ऑक्सीडाइज करेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, I2 plus K4FeCN6 बनाएगा, K4FeCN6 बनाएगा। यहाँ पे ट्वाइस मोल आ जाएंगे। ये कॉम्प्लेक्स कौन सा हो गया, पी कॉम्प्लेक्स हो गया। और ये इक्विलिब्रियम स्टेट है, यहाँ पे कह रहा है ये इक्विलिब्रियम है। फिर इसमें ZnCl2 जब डाल दिया जाएगा तो यहाँ पे जब ZnCl2 डालते हैं तो इक्विलिब्रियम किधर शिफ्ट हो जाता है, फॉरवर्ड, क्योंकि तब यहाँ पे बन जाता है K2Zn3 F E C N six of whole twice बन जाता है। ठीक है बच्चों, ये कॉम्प्लेक्स कह रहा है कि P formed in a strong acidic medium, the equilibrium shift completely towards P, addition of zinc chloride to P in a slightly acidic medium results in sparingly soluble complex Q. तो आपसे क्या पूछा है, the number of moles of potassium iodide required to produce 2 mole of P। यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पे ट्वाइस, यहां पे ट्वाइस, है कि नहीं, पोटेशियम तभी बैलेंस होंगे। तो P के 2 मोल्स के लिए इसका कितना मोल रिक्वायर्ड है, 2 मोल्स रिक्वायर्ड है, है ना बेटा। तो यहां पे कितना आंसर आ गया, 2 मोल्स आ गया। अब जब इसको हम लोग बैलेंस करते हैं, जो नेक्स्ट आता है तो वहां पे बैलेंस करने के लिए अगला क्वेश्चन जो आता है यहां पर Q। तो जब हम लोगों ने K four F E C N six में Z N C L two मिलाया है, Z N C L two, तो क्या बन रहा है, K two, K two Z N three, इसको ऐसे कर देते, K two Z N three F E C N six of whole twice plus six K C L बन जाएगा। यहां पे कितना लगाना पड़ेगा, 3। तो आपसे क्या कह रहा है, the number of zinc ions present in the molecules of Q, कितने मोल्स प्रेजेंट हैं, 3। कितना बेटा, 3। तो इसका आंसर कितना आ गया, 3। समझ आ गई बात बेटे बच्चों। अब ये पूरा पेपर 2 का सोल्यूशन है। आई होप यू एंजॉय और थैंक यू सो मच।